हाय बच्चों, लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था metals and nonmetals की प्रॉपर्टी के बारे में, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी क्या है, वो आयनिक कंपाउंड कैसे बनाते हैं, उस आयनिक कंपाउंड की प्रॉपर्टीज क्या है। तो अब हम बात करेंगे Metallurgy यानी कि extraction of metals. Metals को किस तरह एक्सट्रैक्ट किया जाता है, निकाला जाता है। यानी कि मेटल जो है बच्चों, वो उसके साथ बहुत सारी गंदगी होती है, इंप्योरिटीज होती है, वहां से इंप्योरिटीज को निकाला जाता है, फिर उसको प्योर किया जाता है। इसी स्टडी को हम लोग बोलते हैं Metallurgy, यानी कि the branch of science and technology which deals with the study of extraction of metals and their purification. Metals का निकालना, उसको प्योर करना फॉर the use, use के लिए, उसी को हम लोग बोलते हैं Metallurgy. और क्लियर करता हूं उसको, तो उससे पहले हम समझेंगे ऑकरेंस ऑफ मेटल्स। सबसे ज्यादा मेटल कहां पाया जाता है? ऑकरेंस मतलब पाया जाना। तो मेटल सबसे ज्यादा पाया जाता है अर्थ क्रस्ट में। सर अर्थ क्रस्ट, बेटा अर्थ क्रस्ट जो होता है वो पृथ्वी, अर्थ यानी कि जमीन का सबसे ऊपरी सतह है। आपको पता होगा अर्थ जो है वो तीन लेयर से बना होता है, क्रस्ट, अर्थ क्रस्ट, उसके बाद मैंटल, और सबसे नीचे होता है हमारा कोर, जिसके अंदर बहुत गर्मी होती है, लावा होता है ना। तो सबसे ऊपरी सरफेस की बात कर रहे हैं हम, अर्थ क्रस्ट की, ठीक है। तो जमीन के सबसे ऊपरी सतह में ज्यादातर मेटल्स जो है ना पाए जाते हैं। तो हम क्या बोलेंगे कि मेटल का मेजर सोर्स क्या है, सबसे ज्यादा मेटल कहां पाया जाता है? तो सबसे ज्यादा मेटल पाया जाता है अर्थ के क्रस्ट में। इसके अलावा बेटा समुद्र में भी पाया जाता है। अगर हम बात करें सी वाटर, तो सी वाटर में भी पाया जाता है, है ना, सी वाटर में भी क्लोराइड के फॉर्म में। मेटल जो है ना वो फ्री स्टेट में नहीं होता है, क्लोराइड के फॉर्म में, ऑक्साइड के फॉर्म में, इस तरह। जो समुद्र के अंदर जो नमक मिलता है ना, नमक क्या देखो, सोडियम क्लोराइड, ये नमक मिलता है। इसके अलावा वहां पे मिलता है मैग्नीशियम क्लोराइड, MgCl2। अब यहां से सोडियम निकाला जा सकता है, यहां से मैग्नीशियम निकाला जा सकता है। तो समुद्र के अंदर भी होता है और अर्थ क्रस्ट पे होता है। तो सर क्या जो मेटल जो होते हैं, क्या वो फ्री स्टेट में होते हैं? फ्री स्टेट का मतलब अकेले होते हैं क्या? जी नहीं, डिपेंड करता है। डिपेंड क्या करता है, देखो हमने याद करो क्या पढ़ा है, रिएक्टिविटी सीरीज। कैटरीना ने कार मांगी, चलिए बोले फटाक से मेरे साथ, कैटरीना ने कार मांगी, ऑल्टोजन फेरारी, ऑल्टोजन फेरारी। सुन, पर बदले में हर्ष ने दी क्यूट कैटरीना को हार्ड सिल्वर ऑडी। याद रहेगा? Yes sir. नीचे प्लेटिनम भी होता है बच्चा, AU के नीचे प्लेटिनम भी होता है। अच्छा, तो ये सारे जो मेटल्स हैं ये रिएक्टिविटी को बताते हैं, यानी कि सबसे ज्यादा रिएक्टिव का मैंने क्या बोला था, ये सब एलिमेंट जो है ना ज्यादातर रिएक्टिव है, मोस्ट रिएक्टिव है, मोस्ट रिएक्टिव है ना। ये सब क्या है, ये सब मॉडरेट है बच्चों, मॉडरेट।
जो कॉपर के ऊपर है वो मॉडरेटली रिएक्टिव, मॉडरेटली रिएक्टिव यानी कि वो सब कम रिएक्टिव है। और ये जो है ना ये सब लेस रिएक्टिव, बहुत कम, मतलब रिएक्शन ही नहीं करते हैं। तो अगर मैं बात करूँ ना मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट्स की, यानी कि पोटेशियम की, सोडियम की, कैल्शियम की, मैग्नीशियम की, एल्यूमिनियम की, तो बच्चों ये कभी भी फ्री स्टेट में नहीं रहते हैं, मतलब अकेला नहीं पाए जाएंगे। देखो ना इतना ज्यादा रिएक्टिव है सोडियम पोटेशियम कि पानी में ही आग लगा देता है यार, पानी में ऐसे आप छोड़ दो, हवा में ऐसे रख दो सोडियम को, आग लग जाएगा। तो खुद सोचो कि अगर ये एलिमेंट, ये जो मेटल हमारा सोडियम पोटेशियम, जो भी highly reactive metals है, अगर नेचर में, प्रकृति में अगर खुला रहता, फ्री स्टेट में रहता, तो ये दुनिया एग्जिस्ट ही नहीं करता, आग लग जाती है ना, हवा सब कुछ में आग लग जाता, पूरा ये ब्रह्मांड जलता रहता। सोचो गॉड का क्या क्रिएशन है। उन्होंने क्या किया, मेटल्स को जो highly reactive उनको कंबाइंड स्टेट में रखा। कंबाइंड स्टेट मतलब क्या, सोडियम के साथ कुछ और, जैसे यहाँ पे देखो ना सोडियम क्लोराइड, क्लोराइड के फॉर्म में है ना, मैग्नीशियम को मैग्नीशियम क्लोराइड, क्लोराइड के फॉर्म में। तो क्या किया उन्होंने, कंबाइंड स्टेट में रख दिया। इसका मतलब जो भी मोस्टली रिएक्टिव एलिमेंट्स हैं they are found in combined state. ये किसमें पाए जाते हैं भाई, they are found in combined state in nature. ये नेचर में कंबाइंड स्टेट में रहते हैं, मतलब किसी ना किसी से जुड़े हुए होते हैं, ठीक। और वो जो कंबाइंड स्टेट होता है उनका, या तो वो ऑक्साइड्स हो सकता है, या तो वो सल्फाइड हो सकता है। सल्फाइड मतलब सल्फर के साथ, ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन के साथ। जैसे सल्फाइड के ऑक्साइड के एग्जांपल देख लो, एल्यूमिनियम ऑक्साइड Al2O3 है ना, ऑक्साइड के फॉर्म में। सल्फाइड के फॉर्म में जैसे देख लीजिए जिंक सल्फाइड। ये हो सकता है कार्बोनेट के फॉर्म में, कार्बोनेट्स के फॉर्म में, जैसे देख लीजिए ZnCO3 carbonate के फॉर्म में। ये हो सकते हैं सल्फेट के फॉर्म में, सल्फेट के फॉर्म में, जैसे देख लीजिए Na2SO4 sodium sulphate है ना। ये हो सकता है नाइट्रेट के फॉर्म में, नाइट्रेट के फॉर्म में, जैसे देख लीजिए KNO3 potassium nitrate. Chloride के फॉर्म में, यहां क्लोराइड NaCl MgCl2। तो बच्चों जो भी हमारे मेटल्स हैं ना highly reactive खासकर, वो फ्री स्टेट में नहीं होते, मतलब अकेले नहीं पाए जाते हैं, वो दुकेले पाए जाते हैं, मतलब किसी ना किसी के साथ कंबाइंड होते हैं। किसके साथ सर? या तो वो ऑक्सीजन के साथ हो सकते हैं, ऑक्सीजन के साथ होंगे तो ऑक्साइड बोलते हैं, सल्फर के साथ होते हैं तो सल्फाइड बोलते हैं, कार्बोनेट के साथ होते हैं तो कार्बोनेट्स बोलते हैं, सल्फेट के साथ बोलते हैं तो सल्फेट बोलते हैं, नाइट्रेट के साथ होते हैं तो नाइट्रेट बोलते हैं। यानी कि the most highly reactive elements are not found in free state, but they are found in combined state in the form of their oxides, sulfides, carbonates, nitrates, etc. आया समझ में जी। अगर हम बात करें मॉडरेटली रिएक्टिव की, तो बच्चों ये भी कंबाइंड स्टेट में ही पाए जाते हैं, मतलब ये भी फ्री स्टेट में नहीं पाए जाते, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं थोड़े बहुत रिएक्टिव होते हैं। अगर कोई बोले क्यों नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि ये रिएक्टिव है, मतलब जिस चीज को देखेगा उससे रिएक्शन करने लगेगा, तो इसीलिए अकेले नहीं पाए जाते हैं, ये कंबाइंड स्टेट में होते हैं। लेकिन अगर हम बात करें हाइड्रोजन के नीचे जितने भी मेटल्स हैं, हाइड्रोजन के नीचे जितने भी मेटल्स हैं, कॉपर, मर्क्यूरी, सिल्वर, है ना, गोल्ड, प्लेटिनम, ये सब लेस रिएक्टिव हैं और ये सारे के सारे पाए जा सकते हैं फ्री स्टेट में भी और कंबाइंड स्टेट में भी। मतलब अगर मैं बात करूं तो ये सब पाए जाते हैं फ्री स्टेट में, फ्री स्टेट में। लेकिन अगर उसी में मैं बात करूं कॉपर की, ठीक है, किसकी बात करूं, कॉपर की, और मैं बात करूं सिल्वर की, तो बच्चों कॉपर सिल्वर की एक खासियत है कि ये फ्री स्टेट में तो पाए जाते हैं बट इनटू स्मॉल एक्सटेंट, मतलब बहुत कम। सिल्वर और कॉपर जो है फ्री स्टेट में भी रहते हैं, मतलब अकेले रहते हैं, लेकिन बहुत कम। ज्यादातर ये क्या करते हैं, मेनली ये क्या करते हैं, कंबाइंड स्टेट में, ज्यादातर ये भी कंबाइंड स्टेट में पाए जाते हैं। सर किसके साथ कंबाइंड रहते हैं ये रहते हैं सल्फाइड के साथ या ऑक्साइड के साथ। किसके साथ? सल्फाइड के साथ या ऑक्साइड के साथ, यानी कि ऑक्सीजन के साथ रहेंगे या सल्फर के साथ रहेंगे। जैसे देख लीजिए एजी का देख लीजिए, सिल्वर सल्फाइड, ठीक है, कॉपर ऑक्साइड, है ना, या कपरस ऑक्साइड, तो अलग अलग हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। तो क्या देखा हमने, हमने ये देखा, देखो ध्यान दीजिए यहाँ पे, हमने ये देखा कि सर मेटल्स जो होते हैं वो अर्थ के सरफेस पे पाए जाते हैं। मेटल्स का मेजर सोर्स है अर्थ क्रस्ट, और कुछ मेटल्स समुद्र में भी पाए जाते हैं, है ना। और मेटल जो highly reactive है सर वो अकेले नहीं पाए जाते हैं, वो दुकेले या थिंकेले, यानी कि कंबाइंड स्टेट में पाए जाते हैं। जैसे वो पाए जा सकते हैं क्लोराइड के फॉर्म में, है ना, ऑक्साइड के फॉर्म में, सल्फाइड के फॉर्म में, नाइट्रेट के फॉर्म में, सल्फेट के फॉर्म में, इन सब के फॉर्म में पाए जा सकते हैं। मॉडरेट वाले रिएक्टिव जो है वो भी, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं थोड़े बहुत रिएक्टिव होते हैं, तो अगर वो अकेले रहेंगे तो किसी ना किसी से रिएक्ट कर लेंगे, इसीलिए ये भी क्या होते हैं, कंबाइंड स्टेट में रहते हैं। और लेस तो भाई ये तो पूरे पूरे फ्री स्टेट में रहते हैं, लेकिन इनमें से जो कॉपर और सिल्वर है वो फ्री स्टेट में बहुत कम, ज्यादातर कंबाइंड स्टेट में रहते हैं, क्योंकि कॉपर और सिल्वर भी थोड़ा बहुत रिएक्शन कर लेता है, है ना। देखेंगे इसी चैप्टर में जब पढ़ेंगे हम लोग करोजन, है ना, मेटल भी हमारा खराब होता है तो सिल्वर भी उससे रिएक्ट कर लेता है, कॉपर भी रिएक्ट कर लेता है, तो ये खराब हो जाते हैं। लेकिन गोल्ड प्लेटिनम जल्दी खराब बिल्कुल नहीं होते हैं, है ना, इसीलिए वो फ्री स्टेट में ही पाए जाते हैं, सिल्वर और गोल्ड, सॉरी सिल्वर बोला, गोल्ड और प्लेटिनम। तो अगर बोला जाए कि एकदम प्योर, एकदम फ्री स्टेट में पाए जाते हैं हमेशा, वो कौन है? वो है गोल्ड और प्लेटिनम, ठीक है। तो हम इसको बोलते हैं इनका नेटिव स्टेट। नेटिव मतलब नेचुरल स्टेट क्या है, तो इनका नेटिव स्टेट है कंबाइंड स्टेट, इनका भी नेटिव स्टेट है कंबाइंड स्टेट, और इनका नेटिव स्टेट है फ्री स्टेट। फ्री स्टेट जिसमें से कॉपर सिल्वर फ्री भी होगा और कंबाइंड स्टेट में भी होगा। ये चीज क्लियर हो गई बेटा? Yes sir. अब देखिए, तो जमीन के नीचे से यानी कि अर्थ के सरफेस, कौन सा सरफेस? अर्थ क्रस्ट। तो अर्थ क्रस्ट से जो भी मेटल्स या जो भी मेटल के कंपाउंड निकाले जाते हैं उसको एक नाम दे दिया गया है मिनरल्स। क्या नाम दे दिया गया है? मिनरल, ठीक है। मैं कहां पे लिखूं? यहां पे लिखता हूं। क्या नाम दे दिया गया है बच्चा? मिनरल्स। तो सर मिनरल्स क्या होते हैं? मिनरल्स क्या होते हैं? ऐसा एलिमेंट या मेटल का कंपाउंड, the elements और metal compounds which is found in Earth crust in nature. जो कहां पाए जाते हैं? अर्थ क्रस्ट इन नेचर। इसी को हम लोग बोलते हैं मिनरल। क्या देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूं, क्या बोला बेटा मैंने? The elements, यहां ध्यान दीजिए बेटा, यहां ध्यान दीजिए, the elements और मेटल कंपाउंड्स, एलिमेंट्स या मेटल के compounds which are found in earth crust, which are found in earth crust in nature with impurities मतलब गंदगी, ठीक है, मतलब ऐसे एलिमेंट्स या मेटल्स, एलिमेंट बोलो या मेटल बोलो, क्योंकि मेटल के एलिमेंट ही है ना, तो एलिमेंट्स या मेटल्स या उसके कंपाउंड, देखो ना ये सब कंपाउंड के फॉर्म में है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम का कंपाउंड, जिंक सल्फाइड, जिंक का कंपाउंड, यानी कि या तो मेटल्स या तो मेटल के कंपाउंड जो जमीन के सतह पे, अर्थ क्रस्ट पे पाए जाते हैं नेचुरली विद their impurities, उनकी गंदगी के साथ, उसमें कुछ इंप्योरिटीज भी होती है, उसको हम लोग बोलते हैं मिनरल्स। यानी कि जमीन से निकालने वाले, जो अर्थ क्रस्ट है वहां से निकालने वाला कोई भी मटेरियल, कोई भी मेटल या मेटल का कंपाउंड, जिस जो भी गंदगी भी हो, वो कहलाता है हमारा मिनरल। याद रखा डेफिनेशन एक मार्क के लिए बोर्ड एग्जाम में आ चुका है, तो याद रखिएगा। The elements और metals compounds which are found in earth crust in nature with impurities are known as minerals. ठीक है, अब इन मिनरल जो है ना, मिनरल में सारे सारे मिनरल हमारे काम के नहीं होते, इसमें से कुछ मिनरल्स में से हम लोग मेटल निकालते हैं, सब में से मेटल नहीं निकालते। क्यों? क्योंकि भाई सब में जरूरी नहीं कि मेटल हो। कुछ मेटल मिनरल्स ऐसे होते हैं जिनमें हाई परसेंटेज ऑफ मेटल्स होते हैं, यानी ज्यादा से ज्यादा मेटल होंगे। यानी कि कुछ मिनरल ऐसे हैं जिसके अंदर क्या है बच्चों, हाई परसेंटेज ऑफ मेटल्स, यानी कि या तो ज्यादा से ज्यादा मेटल हो या उस मिनरल्स में से मेटल निकालना सस्ता हो, चीप हो, ठीक है, या उस मिनरल में से मेटल निकालना आसान हो, इजी हो, यानी कि कन्वीनियंट हो हमारे लिए, कन्वीनियंट हो, कन्वीनियंट हो, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं ओर। क्या बोलते हैं? ओर। यानी कि मिनरल ही है बेटा, देखो मिनरल ही है, लेकिन क्या किया, सारे के सारे मिनरल नहीं, कुछ मिनरल में से ही हम लोग क्या करते हैं, मेटल को निकालते हैं। कुछ मिनरल में से ही मेटल को हम लोग निकालते हैं। तो क्यों निकालते होंगे कुछ ही मिनरल में से? क्योंकि हो सकता है वो मिनरल सस्ता हो, निकालने का प्रोसेस बहुत सस्ता हो, चीप हो, हाँ, उसमें से निकालना आसान हो जाए या सस्ता हो जाए, या उसके अंदर बहुत ज्यादा मेटल्स हो, तो इसीलिए वहां से क्या करेंगे हम लोग, मेटल्स को निकालेंगे। तो वो मेटल, वो मिनरल जिसमें से मेटल को निकाला जाता है क्या कहलाता है, ओर। तो हम क्या बोलेंगे, the minerals from which, जिसमें से metals can be separated, metals can be separated बोलो या एक्सट्रैक्टेड बोलो, metal can be separated economically इकोनॉमिकली, इकोनॉमिकली यानी कि इसका मतलब क्या हो गया, या तो कन्वीनियंट हो गया या तो बेनिफिट हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कन्वीनियंटली, कन्वीनियंटली या प्रॉफिटेबली, यानी कि उससे हमारा या तो फायदा हो या तो हमारे लिए वो आसानी हो, that is economically. तो आर नोन एज ओर। आया और समझ में? ये क्लियर हुआ बेटा? अब मैंने क्या बोला, इस मिनरल के साथ कुछ गंदगी रहती है, कुछ इंप्योरिटीज रहती है, उस इंप्योरिटीज को हम लोग बोलते हैं gangue. The impurities present in minerals like sand, silica, rocky substances and some compounds with along with some compounds are known as gangue. आया समझ में? आया समझ में? इसको लिखो। अच्छा, कहाँ लिखूं, कहाँ लिखूं? यहाँ पे लिखता हूँ बेटा, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, जगह कम है, यहाँ पे लिख देता हूँ गैंग के बारे में। क्या है गैंग? गैंग क्या है? The impurities present in minerals in the form of sand, है ना, रेत हो गया, that is silica बेटा, वही है हमारा। या आप बोल दो स्टोन, पत्थर, या आप बोल दो रॉकी सब्सटेंस, है ना, रॉकी सब्सटेंस, यानी कैसे बोल दो ना यार, धूल, मिट्टी, पत्थर, ढेला बोल दो, ढेला, है ना, मिट्टी का जो ढेला होता है, तो वो सब रहता है किसके अंदर, मेटल के, मिनरल के साथ। तो इसी को हम लोग बोलते हैं गैंग पार्टिकल्स, गैंग पार्टिकल्स। यहां तक क्लियर है? ओके, आगे बढ़ूं, इरेज करूं फटाक से, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से ताकि इरेज करूं मैं। अच्छा ठीक है, ठीक है, तो हमारा मिनरल, ओर और गैंग हो गया, याद रखिएगा ये एक मार्क के लिए आता है। चलिए अभी मैं देखिए, मैं जैसे कुछ ओर्स के नाम बता देता हूं कि कौन कौन से ओर्स होते हैं, ठीक है। जैसे मैं बात करूं सोडियम, है ना, highly reactive है हमारा सोडियम, तो सोडियम मेटल के लिए कौन सा ओर है? सोडियम मेटल के लिए जो ओर है उसका नाम है रॉकी सॉल्ट। क्या नाम है? रॉकी सॉल्ट। और उसका फॉर्मूला है NaCl, और NaCl का केमिकल नाम क्या होगा? इसका केमिकल नाम है सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, ठीक है, ये हमारा हो गया। उस तरह और हम बात करें तो एल्यूमिनियम का होता है बच्चा बॉक्साइट ओर। कौन सा ओर? Bauxite ore, bauxite ore. Bauxite का फॉर्मूला होता है Al2O3.2H2, है ना। ये 2H2 क्या वाटर के मॉलिक्यूल्स, इसको बोलते हैं हम लोग हाइड्रेट मॉलिक्यूल्स, यानी कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड के साथ कुछ हाइड्रेट मॉलिक्यूल्स है। तो इसका अगर कंपाउंड का केमिकल नेम बोलूँ तो इस कंपाउंड का केमिकल नेम होगा एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। पूरा बोलोगे तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड डाईहाइड्रेट, है ना, लेकिन मैं सिर्फ कंपाउंड का बोल रहा हूँ एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ठीक। उसी तरह आप जिंक का ले लो, अगर जिंक का तो भाई जिंक में होता है एक तो कैलामाइन, कैलामाइन, इसका फॉर्मूला होता है ZnCO3, इसको क्या बोलेंगे? जिंक कार्बोनेट, जिंक कार्बोनेट, है ना। और इसमें एक और होता है जिसका नाम है zinc blende, zinc blende, zinc blende, ठीक है। वो होता है जिंक सल्फाइड, ZnS को क्या बोलते हैं हम लोग? जिंक ब्लेंड, ठीक है। और बात करूं अगर तो ले लो, जैसे आयरन ले लो, आयरन, आयरन का होता है हेमाटाइट, क्या होता है? हेमाटाइट। उसमें होता है आयरन ऑक्साइड Fe2O3, है ना, Fe2O3। तो यहाँ पे आयरन की वैलेंसी 3 ली गई है, तो अगर ज़्यादा वैलेंसी होता है तो हम कई बार पढ़ चुके हैं बेटा, अगर वैलेंसी ज़्यादा हो तो बोलेंगे इक, और वैलेंसी कम हो तो पढ़ेंगे अस। और आयरन की वैलेंसी 2 भी होती है, 3 भी होती है, तो ज़्यादा के लिए अस और 2 के लिए कम के लिए इक। तो Fe की वैलेंसी 3 यूज की गई, ऑक्सीजन की 2 होती है, Fe की 3, तो क्या नाम हो जाएगा इसका? फेरिक, फेरिक ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड, ठीक है। और बात करूं तो पांचवा जिंक, जिंक का तो हो चुका है ना, मैग्नीज ले लो, मैग्नीज, मैग्नीज का होता है पायरोलुसाइट, पायरोलुसाइट, ये ऐसे बच्चों पायरोलुसाइट, ये होता है मैंगनीज डाइऑक्साइड, क्या? मैंगनीज डाइऑक्साइड, ठीक है। चलिए और ले लो, चलो और ले लेता हूं, कॉपर का ले लेता हूं, किसका? कॉपर का, ठीक है। अब कॉपर में भी दो होते हैं भाई, कपराइट, कपराइट ये होता है हमारा Cu2O, copper की वैलेंसी कम यूज की गई तो कपरस, कपरस ऑक्साइड। और दूसरा होता है कॉपर ग्लांस, क्या? Copper glance, copper glance. अभी जो मैं लिख रहा हूं ना इसकी स्पीड बढ़ा के देख लेना यार, आपको एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहा हूं मैं। Copper glance Cu2S, cuprous, cuprous sulphide, sulphide, ठीक है। उसके बाद और एक बात कर लेते हैं मर्क्यूरी, भाई ये बहुत फेमस है, एग्जाम में आ चुका है, बोर्ड एग्जाम में, Hg बोलेगा बताओ मर्क्यूरी के ओर का नाम, तो मर्क्यूरी के ओर का नाम है सिनेबर, क्या? Cinnabar, HgS, HgS mercuric sulphide, mercuric sulphide, ठीक है। क्या है ये? सिनेबर। तो ये सारे बेटा ओर्स हैं, हाँ, अलग अलग मेटल के। सोडियम के मेटल का नाम क्या है, सोडियम के ओर का नाम क्या है भाई? रॉकी सॉल्ट। एल्यूमिनियम का बॉक्साइट और जिंक का दो होता है कैलामाइन और एक जिंक ब्लेंड। उसी तरह आयरन का हेमाटाइट, मैग्नीज का पायरोलुसाइट, कॉपर का कपराइट, कॉपर ग्लांस, Hg का सिनेबर। अब और भी चीज़ें आगे 11th 12th में जब आप जाएंगे तो वहाँ और डिटेल में इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ ओर्स मैंने आपको दे दिए जो इन फॉर्म में पाए जाते हैं। हम इनमें से क्या करते हैं, मेटल को अलग करते हैं। इनमें से मुझे सोडियम चाहिए, इनमें से मुझे एल्यूमिनियम चाहिए, यहाँ से जिंक चाहिए, यहाँ से आयरन, यहाँ से मैग्नीज, मतलब इसमें से मेटल को मैं अलग करूंगा। और इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं metallurgy. The branch of science and technology which deals with the study of extraction of metals, metals का एक्सट्रैक्शन फ्रॉम their ores. ये ओर है ना, ये क्या है भाई, ओर है, तो फ्रॉम their ores, उसके ओर्स में से मेटल का एक्सट्रैक्ट करना, मेटल का निकालना, एंड their purification, और उसका प्यूरिफिकेशन, फिर उसको प्योर करना for the use is known as metallurgy. ठीक है, तो फटाक से स्क्रीनशॉट ले लो। फिर क्या करूंगा मैं, इसको इरेज करके आगे बढ़ता हूं। ले लिया, ओके ठीक है। तो देखिए Metallurgy क्या है, साइंस का वो ब्रांच जिससे हम क्या करें, जिसमें extraction of metals और उसकी प्यूरिफिकेशन की पढ़ाई करें, उसको हम बोलते हैं Metallurgy, है ना। कि Metallurgy क्या है बेटा, the branch of science which deals with the study of extraction of metals and their purification, है ना, उसके ओर से मेटल्स को निकालना। तो वो जो हम एक्सट्रैक्ट करते हैं मेटल का, वो 5 स्टेप्स में होता है, है ना। यानी कि मेटल को किस तरह निकाला जाता है, क्या क्या प्रोसेस किया जाता है, वो सारे 5 स्टेप्स में है। अच्छा सर देखिए, पहला स्टेप जो है वो हमारा crushing, crushing of ore, crushing of ores, ठीक। ओर्स की पहले क्या करेंगे हम, क्रशिंग। क्रशिंग का मतलब क्या, उसके टुकड़े टुकड़े कर देना, क्रश कर देना, तोड़ देना। और ये हम करते हैं बॉल मिल में। बॉल मिल, बॉल मिल क्या होता है भाई, एक मशीन है, है ना, एक बड़ा सा मशीन होता है, उसके अंदर क्या करते हैं हम, क्योंकि हम जानते हैं जो हमारे ओर हैं वो पत्थरों के फॉर्म में होते हैं, रॉकी सब्सटेंस के फॉर्म में होते हैं, बड़े बड़े पत्थर के फॉर्म में, उसको रख देते हैं, उसके फिर छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं, या फिर वो पूरा पाउडर बन जाता है ना, चूरा चूरा हो जाता है पूरा। तो सबसे पहले हमने क्रश कर दिया। अच्छा, क्रश करने के बाद हम उसका करते हैं कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर। देखिए नाम ही है कॉन्सेंट्रेशन, मतलब ओर का अमाउंट, ओर का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाना। कैसे बढ़ेगा ओर्स का कॉन्सेंट्रेशन? तो यानी कि हम उसमें से निकाल देंगे इंप्योरिटी को, that is removal of gangue particle, removal of gangue particle, या आप बोल दो इंप्योरिटीज। इंप्योरिटीज को उस ओर से निकालने को ही हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्सेंट्रेशन। कॉन्सेंट्रेशन का मतलब क्या है, रिमूवल ऑफ गैंग पार्टिकल्स। अभी देखिए ये जो है ना, इसके 4 अलग अलग प्रोसेस हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं, कॉन्सेंट्रेशन कर सकते हैं। जैसे मैं बात करूं पहले मेथड की, तो पहला मेथड है हमारा on the basis of gravitation, या आप बोल सकते हो gravitation separation, gravitation separation, separation. अच्छा, इस मेथड में क्या होता है, देखिए ग्रेविटी का इस्तेमाल किया जाता है। ग्रेविटी जानते हैं आप, किसी भी चीज को आप छोड़ेंगे तो नीचे जाएगा, है ना, उसी को इस्तेमाल करते हैं। अगर मान लो ये मैंने मार्कर लिया, दूसरा मैं कोई कॉटन ले लूँ, कॉटन रुई, तो पहले कौन गिरेगा, पहले मार्कर गिरेगा। क्यों? क्योंकि मार्कर का मास ज्यादा है। तो इसका यही प्रिंसिपल है। इसका क्या प्रिंसिपल है, यानी कि हमारे जो ओर रहेंगे, ठीक है, और उसके अंदर जो गैंग रहेगा, गंदगी जो रहेगी, इंप्योरिटीज रहेगी, दोनों का मास या बोलो दोनों का वेट जो होगा ना, दोनों का वेट वो क्या होगा, डिफरेंट होगा, अलग अलग होगा, डिफरेंट होगा। या आप बोलते हो दोनों की डेंसिटी अलग अलग होगी। डेंसिटी क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, यानी कि मास अलग होगा, ठीक है। तो देखिए जैसे एक इंक्लाइन टेबल लेते हैं, ठीक है, इस टेबल का नाम, इसका मेथड का नाम भी है वाइल्फली टेबल मेथड। क्या नाम है, वाइल्फली टेबल मेथड। तो आप बोल सकते हो कि हम कौन सा मेथड अप्लाई करेंगे, वाइल्फली टेबल मेथड, ठीक है। एक इंक्लाइन टेबल लिया जाता है और उसमें इस तरह से ग्रुप्स हैं, ग्रुप्स जानते हो ना, गड्ढा, ये ग्रुप्स, ये ग्रुप्स, इसको बोलते हैं ग्रुप्स, यानी कि गड्ढा, ठीक है। और क्या कर रहे हैं, और यहाँ पे हम पानी छोड़ देते हैं, यहाँ पे पानी, ऐसा मान लो पानी का पूरा पूरा यहाँ पे स्प्रे है, ठीक है, एक बहुत बड़ा सोर्स है, यहाँ से क्या कर रहे हैं हम, पानी छोड़ रहे हैं, वाटर फ्लो, वाटर, ठीक है, वाटर का फ्लो करवा रहे हैं यहाँ से। तो पानी स्पीड से यहाँ पे आएगा और यहाँ पे इस साइड से क्या कर रहे हैं हम, मैं पेन चेंज कर रहा हूँ, इस साइड से हम इसमें ओर डाल रहे हैं, ओर, ठीक है, ये क्या है, ओर, ओर, ठीक है। तो ओर जैसे हम डालेंगे, ठीक है, पानी के प्रेशर की वजह से वो नीचे नीचे की तरफ भागेगा और वैसे भी ग्रेविटी के से नीचे जाएगा। तो अभी जिसका वजन ज्यादा होगा वो इसमें फंस जाएगा, है ना, जिसका वजन ज्यादा होगा वो इसमें फंस जाएगा, और जो लाइट पार्टिकल्स रहेंगे, हल्के रहेंगे, वो क्या हो जाएगा, पानी के बहाव से नीचे चले जाएंगे, पानी के बहाव से नीचे चले जाएंगे। तो कुछ भी हो सकता है, डिपेंड करता है। मान लो और हेवी रहा, जैसे मैं बोल रहा हूं कि और जो है वो हेवी है, हेवी पार्टिकल, हेवी, और हमारा जो गैंग है, गैंग वो है लाइट, यानी कि हल्का है, तो क्या होगा, तो और यहाँ पे फंस जाएंगे, है ना। ऐसे रेड से बना देता हूं ताकि समझ में आए। यहाँ पे इस ग्रुप के अंदर क्या फंस जाएंगे भाई, इस ग्रुप के अंदर और फंस जाएंगे, क्योंकि और क्या है, हेवी है। और जो हमारे गैंग पार्टिकल है, जो हमारे गैंग पार्टिकल है, वो पानी के बहाव से क्या हो जाएंगे, नीचे आ जाएंगे, पूरा नीचे आ जाएंगे। तो गैंग पार्टिकल क्या हो गया भाई, अलग हो गया, नीचे हो गया। तो इस मेथड को बोलते हैं हम लोग ग्रेविटेशन सेपरेशन मेथड, और इस टेबल का नाम है वाइल्फली टेबल मेथड। क्या बोलते हैं, वाइल्फली टेबल मेथड, ठीक है। एक टेबल रहता है जो वाइब्रेट करता रहता है, वाइब्रेट करता रहता है, करता रहता है, करता रहता है, ठीक है। और पानी का वहां पे बहाव डालते हैं, तो क्या होता है, पानी के बहाव से जो भी ओर है और गैंग दोनों नीचे की तरफ जाएंगे, और जो हल्के पार्टिकल है वो पानी के साथ नीचे चले जाएंगे, और जो हेवी पार्टिकल है वो इसमें फंस जाएंगे। अब जरूरी नहीं कि ओर ही हेवी हो, डिपेंड करता है। अगर ओर हेवी हुआ तो ओर यहां फंस जाएगा, अगर गैंग हेवी हुआ तो गैंग फंस जाएगा। दोनों का बस मास डिफरेंट होना चाहिए, दोनों में से कोई भी यहाँ पे आए, कोई भी यहाँ पे, दोनों तो अलग हो गया ना, सेपरेट हो गया ना। हमको क्या करना है, सेपरेशन करना है। अच्छा, इसी में बेटा दूसरा मेथड है हमारा, उसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोलिक सेपरेशन मेथड। क्या बोलते हैं, हाइड्रोलिक सेपरेशन, ग्रेविटेशन का ही है। दूसरा यहाँ पे लिखता हूं हाइड्रोलिक सेपरेशन, हाइड्रोलिक सेपरेशन नाम ही है हाइड्रोलिक, हम इस मेथड को भी बोल सकते हैं हाइड्रोलिक सेपरेशन, ठीक है, क्योंकि पानी का इस्तेमाल यहां भी किया जा रहा है। तो क्या करना है भाई, एक टैंक लेते हैं, ठीक है, यहां पे बताता हूं मैं। एक हमने टैंक लिया, ठीक है, उस टैंक के अंदर हमने मिक्स कर दिया ओर और गैंग दोनों मिक्स कर दिया, ठीक है, ठीक है, ये रेड से बना रहा हूं मैं, ओर के साथ गैंग भी मिला हुआ है और साथ में पानी भी मिला दिया मैंने, वाटर, ठीक है, तो इसके अंदर वाटर भी मिले हुए हैं, अच्छा दोनों मिक्स है, ठीक है, यानी कि इसके अंदर क्या है, ओर है एंड वाटर, ठीक है। इसके अलावा हमने एक और इनलेट दे दिया, यहाँ पे एक और इनलेट दे दिया, ठीक है, जहां से पानी फ्लो हो रहा है, ऐसा यहां से पानी का फ्लो है, बहुत फास्ट पानी फ्लो हो रहा है एकदम फास्ट। तो पानी फ्लो होगा तो बताओ क्या होगा, जो लाइट पार्टिकल्स हैं, यानी कि इनमें भी क्या है, वही सेम कॉन्सेप्ट, ओर और गैंग का वजन अलग अलग होना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए ओर हेवी है, हाँ, फिर से मैं मान रहा हूं कि हमारा जो ओर है वो क्या है, वो हेवी है, यानी कि वजन ज्यादा है, तो वो नीचे चला जाएगा ग्रेविटी की वजह से, और जो हमारा गैंग है वो ग्रेविटी, उसका अगर वो लाइट है यानी कि हल्का है, देखो ना पानी का यहां से प्रेशर छोड़ रहा है, तो जो हमारे गैंग पार्टिकल रहेंगे, जो गंदगी रहेगी वो यहाँ पे तैरने लगेगी, ठीक है। ये क्या है भाई, गैंग है। गैंग क्या होगा बाबू, गैंग यहाँ पे तैरने लग जाएगा, और जो भी हमारे ओर्स है क्योंकि वो हेवी होने की वजह से वो यहाँ पे जमा होने लगेंगे, यहाँ पे जमा होने लगेंगे, जमा होने लगेंगे, जमा होने लगेंगे, यहाँ पे पूरा पूरा, ठीक है। और यहाँ से मान लो आपने एक आउटलेट दे दिया, यहाँ से एक ऐसा निकाल दो और यहाँ पे किसी कलेक्टर में आप कलेक्ट कर लो, पूरा क्या आ जाएगा, और कलेक्ट हो जाएगा अच्छे से, और पूरा पूरा कलेक्ट हो जाएगा। तो अलग कर लिया ना हमने। और यहाँ से आप गैंग को भी अलग कर सकते हो, मान लो यहाँ से भी एक ऐसा ओपन कर दो और यहाँ से क्या निकलेगा, यहाँ से पूरा पूरा गैंग निकलेगा। तो आपने गैंग को यानी कि इंप्योरिटी गंदगी को और ओर को अलग कर लिया, और इस मेथड का नाम क्या है, ग्रेविटेशन सेपरेशन, चाहे वो वाइफली टेबल मेथड हो या फिर वो हाइड्रोलिक सेपरेशन, क्योंकि यहाँ पे पूरा पूरा पानी का इस्तेमाल, दोनों में पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, वहां पे टेबल का इस्तेमाल करके कर रहे हैं, इसलिए एक नाम दे दिया यार वाइफली टेबल, है कि नहीं। और यहाँ पे पूरा पूरा पानी का बहाव आ रहा है, पानी के प्रेशर की वजह से क्या हो रहा है, पूरे के पूरे जो है ना पार्टिकल दोनों के दोनों जो ओर है और इंप्योरिटी गंदगी, वो प्रेशर की वजह से गंदगी जो है हल्की हल्की है, लाइट पार्टिकल है गैंग, तो गैंग हल्का होने के से ऊपर चला गया और हमारा और हेवी होने के से नीचे आ गया, और इस तरह दोनों अलग हो गया। अच्छा सर और कुछ मेथड्स है क्या? हाँ बेटा, हमारा दूसरा जो मेथड है ना वो है हमारा मैग्नेटिक सेपरेशन। क्या है? Magnetic separation. Magnetic separation.
सेपरेशन। नाम ही है मैग्नेटिक सेपरेशन, मतलब यहां पे उसी ओर को हम अलग कर सकते हैं जो एक मैग्नेटिक हो और दूसरा नॉन मैग्नेटिक हो। अच्छा सर क्या समझा नहीं, देखिए आप क्या कर लीजिए, दो व्हील ले लीजिए, ठीक है, दो व्हील ले लीजिए और उसको उस पर बेल्ट लगा दीजिए। देखा रहेगा आपने चक्की मशीन में, है ना, मिल जो होती है आटा चक्की, ये क्या है हमारा बेल्ट है, कन्वेयर बेल्ट, और यहाँ पे हमने दो रोलर लगा दिया है। चलिए ये दो रोलर है, ठीक है। और हमने क्या किया, यहाँ पे मैं इसमें और पोर कर रहा हूँ, इसके अंदर मैं डाल रहा हूँ और, ठीक है, पाउडर और पाउडर के फॉर्म में यहाँ पे और पोर कर रहा हूँ, ठीक है, और डाल रहा हूँ। अच्छा क्या होगा बाबा सर, यहाँ पे जब हम डालेंगे तो यहाँ से बेल्ट क्या आगे की तरफ जाएगा, बेल्ट जब आगे की तरफ जाएगा तो ये हमारा क्या है, और भी हमारा आगे की तरफ जाएगा। और हमने क्या किया बेटा, यहाँ ध्यान दीजिए, हमने ये वाला लिया है नॉन मैग्नेटिक, नॉन मैग्नेटिक, और ये वाला व्हील जो है हमारा वो है मैग्नेटिक। मैग्नेटिक मैग्नेटिक है मतलब चुंबकीय है, मतलब यानी कि लोहा अगर रहेगा तो लोहा को चिपक जाएगा, यानी कि यहाँ पे वही और ले पाएंगे जिसमें आयरन हो, है ना, यानी कि आयरन क्या होता है, मैग्नेट से के साथ चिपक जाता है। तो आप ऐसा बोल सकते हो कि मैग्नेटिक और होगा तभी ले पाएंगे, मतलब इस तरह का और जिसमें एक जो गंदगी हो वो नॉन मैग्नेटिक हो और जो हमारा और हो वो मैग्नेटिक हो, है ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे कॉन्सेप्ट है हमारा और जो है वो मैग्नेटिक है और जो हमारी इंप्योरिटी है यानी कि हमारी जो गैंग है इंप्योरिटी, वो क्या है, वो है नॉन मैग्नेटिक, नॉन मैग्नेटिक। अच्छा तो बताइए इसमें से मान लीजिए यहाँ पे आयरन है, ठीक है, इसमें कुछ आयरन है तो क्या हो जाएगा, चिपकने लगेगा, इसमें चिपकने लगेगा और चिपकते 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 तो यहाँ पे आने लगेगा। अब मान लो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे मैंने एक डब्बा रख दिया है, कलेक्टर बोल दो उसको, कलेक्टर, कलेक्ट करने वाला कलेक्टर, ठीक है। तो इसमें सारे के सारे और इसमें आ जाएंगे और इस तरह हमारा और अलग हो गया। और जो गंदगी रहेगी गैंग, है ना, जो गैंग रहेगी गैंग, ठीक है, वो इसमें चिपकेंगे नहीं तो वो दूर गिरेंगे, दूर गिरेंगे। तो यहाँ पे एक कंटेनर डाल दो, इसमें क्या गिरेगा, इसमें गिरेगा गैंग, इसमें क्या गिरेगा, गैंग। क्यों? क्योंकि गैंग जो है वो हमारा मैग्नेटिक नहीं है, मतलब वो मैग्नेट से नहीं चिपकेगा। देखो ना कितना आसान है, हमने अलग कर लिया ना। तो उसके लिए एक व्हील नॉन मैग्नेटिक होना चाहिए, है ना। आया यहाँ पे और नॉन मैग्नेटिक है तो चिपकेगा नहीं, जा रहा है। ये मैग्नेटिक है तो यहाँ पे वैसे और, है ना, वो मेटल जो चुंबक से चिपक जाए, जैसे कि आयरन, तो आयरन चिपकते चिपकते यहाँ आ जाएगा और इस तरह और हमारा अलग हो गया। तो इस कलेक्टर के अंदर और है और जो गंदगी है वो दूर जाके कलेक्ट हो गई। तो इसका एग्जाम्पल मैं बताऊं, देखो मैं इसका एग्जाम्पल बता रहा हूं आपको। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कैसीटेराइट। कैसीटेराइट, ये एक और है जो किससे मिलकर बना होता है, ये बना होता है टिन ऑक्साइड, SN बेटा टिन, क्योंकि इसका रियल नेम है स्टैनम, ठीक है, तो ये इसका नाम स्टैनिक ऑक्साइड या आप टिन ऑक्साइड भी बोल सकते हैं, ठीक है। एक क्यों लिया, क्योंकि इसकी वैलेंसी 2 यूज की गई है ना, वैलेंसी ज्यादा होती है तो एक पढ़ते हैं। और बना होता है ये FeWO4, ferrous tungstate, ferrous tungstate. ये W क्या है, W tungsten है ना, टंगस्टन मेटल है। क्यों W से लिखते हैं, क्योंकि इसका लैटिन नेम है वोल्फ्रम, इसलिए W से लिखते हैं। तो फेरस टंगस्टन। अब इसमें आयरन क्या जल्दी बताओ सर, ये आयरन जो है हमारा ये मैग्नेटिक है, यानी कि ये वाला पार्ट जो है हमारा वो है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक, और ये जो है हमारा ये है नॉन मैग्नेटिक, नॉन मैग्नेटिक। तो बताओ इस वाले में कौन यहाँ पे आएगा सर, यहाँ पे आएगा फेरस टंगस्टेट, क्योंकि इसमें आयरन है वो इस वाले में आ जाएगा, और इम्प्यूरिटी क्योंकि नॉन मैग्नेटिक है वो दूर चला जाएगा। तो आया समझ में? तो यहाँ पे ये वाला हम इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा थर्ड, थर्ड ले लो सर। थर्ड कौन सा मेथड है? थर्ड है हमारा froth flotation method, froth flotation, flotation, ठीक है। अब सर ये फ्रॉथ फ्लोटेशन क्या है? देखिए फ्रॉथ का मतलब होता है झाग, क्या होता है मतलब झाग, और फ्लोट का मतलब तैरना, है ना। तो यहां पे ऐसा कुछ होता रहेगा। अच्छा क्या होता है सर, देखिए यहां पे हम लेते हैं एक कंटेनर, यस सर, ठीक है। उस कंटेनर के अंदर हम डालते हैं ओर को। किसको डालते हैं हमने, हम डालते हैं उसके अंदर ओर को। ओर को मैं रेड से बनाता हूं, ठीक है। हमने इसके अंदर ओर को पोर कर दिया है, पोर कर दिया है, यानी कि ओर को डाल दिया है। अच्छा, और इसमें हमने वाटर भी मिक्स कर दिया है। क्या मिक्स कर दिया है? वाटर, ठीक है, वाटर भी मिक्स कर दिया। तो यहां पे आपको क्या मिल रहा है भाई सर, यहां पे हमारा है ore and water, ore and water को हमने मिक्स कर दिया, मिक्स कर दिया। अब हम बाद में इसमें मिलाते हैं पाइन ऑयल, है ना, पाइन ऑयल जानते हैं ना, पाइन ऑयल, पाइन का तेल, या चुपचाप अगर मान लो पाइन ऑयल नहीं ले, कोई भी ऑयल ले सकते हैं। अगर आप पाइन ऑयल नहीं जानते हो तो कोई भी ऑयल समझ लो, कोई भी ऑयल हम ले सकते हैं। जनरली पाइन ऑयल लिया जाता है, इसलिए मैंने उसकी बात की, ठीक है। अब यहाँ पे यहाँ इसका कॉन्सेप्ट क्या है, तो देखो इसका कॉन्सेप्ट है कि इसमें एक जो होना चाहिए, एक जो होना चाहिए वो हाइड्रोफिलिक होना चाहिए और एक हाइड्रोफोबिक होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं बात करूं हाइड्रोफिलिक, हाइड्रो मतलब वाटर, फिल मतलब लव होता है बेटा, मतलब वाटर लविंग, वाटर लविंग, ठीक है। तो जो हमारे गैंग पार्टिकल होते हैं ना, कौन से पार्टिकल, गैंग पार्टिकल, गैंग, वो पानी में घुल जाते हैं, पानी में अच्छे से मिल जाते हैं, मतलब they are hydrophilic, उनको पानी से प्यार है इसलिए वो पानी में घुल जाते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं ना और की, ओर की। तो ये होते हैं हाइड्रोफोबिक। क्या होते हैं? हाइड्रोफोबिक। तो क्या बोलते हैं ना, फोबिया मतलब डर लगता है, है ना। तो हाइड्रोफोबिक मतलब पानी से नफरत है, वाटर हेटिंग, आप बोलते हो वाटर हेटिंग। तो और में पानी नहीं मिलेगा लेकिन गंदगी पानी में मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो और होते हैं हमारे, ये जो और है ये ऑयल लविंग है। ऑयल लविंग मतलब जो हमारा ऑयल रहेगा ना, ऑयल उसमें मिक्स हो जाएगा। देखो अब यही कॉन्सेप्ट होने वाला है। तो जैसे ही हमने पाइन ऑयल डाला और हमने क्या किया, एक एगिटेटर, एक मशीन ले लिया, एगिटेटर, क्या नाम है इसका, एगिटेटर। एगिटेटर, सर ये एगिटेटर क्या होता है? अरे बेटा आपने देखा ना दाल को जैसे घाटते हैं अपन, या मान लो किसी चीज को मिक्स करना है तो एक ऐसा डंडा रहता है, उसको ऐसे गोल गोल करके मिक्स करते हैं, है ना। तो यहाँ पे इसलिए वो मिक्स करने के लिए, लेकिन इसका एक्चुअली काम है झाग बनाना, है ना। क्योंकि यहाँ पे हम एक इनलेट दे देते हैं जहाँ से एयर आता है एकदम प्रेशर के साथ, यहाँ से एयर जाता है अंदर प्रेशर के साथ और फिर एयर यहाँ आता है। देखो ना पानी में आप पाइप लेके फूक मारना, बबल फॉर्म होगा, तो बबल फॉर्म होगा और बार बार हम गोल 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 इसको एगिटेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, झाग बनने लगेगा। तो झाग बनेगा और ऑयल जो हो जाएगा वो ऊपर आ जाएगा। हम जानते हैं पानी के सरफेस पे ऑयल तैरता है, है ना। अगर पानी में ऑयल मिला दो तो ऑयल ऊपर रह जाएगा। जैसे एग्जांपल देखो ना, दूध को आप मिलाओ तो दूध में भी ऑयल रहता है, दूध भी थोड़ा थोड़ा ऑयली, देखो ना आप जब जिस जिस ग्लास में दूध पीते हो देखो ना वो थोड़ा जल्दी साफ नहीं होता है क्योंकि उसमें ऑयल रहता है। तो दूध में भी ऑयल ऊपर आ जाता है और बाकी चीज़ें प्रोटीन वगैरह नीचे चली जाती है। तो वैसे ही है, अभी जैसे आप इसको मिक्स करोगे तो ऑयल जो है वो पानी के ऊपर आ जाएगा, ठीक है, झाग बन के ऊपर आ गया और तैरने लग गया, इसलिए नाम है फ्रोथ फ्लोटेशन, मतलब झाग बन के तैरने लग गया। और किससे चिपकेंगे जल्दी बताओ, और हमारे हैं ऑयल लविंग, तो और किससे चिपक जाएंगे, ऑयल से चिपक जाएंगे। तो और जैसे ही ऑयल से चिपकेंगे तो सारे के सारे और ऑयल यहाँ पे जमा हो जाएंगे, है कि नहीं, ऊपर तैरने लगेंगे, पूरा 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 ऊपर तैरने लगेंगे। और जो भी हमारी गंदगी है, इंप्योरिटी, उनको पानी से प्यार है, वाटर लविंग है, वो सब क्या हो जाएंगे, इंप्योरिटी सारी की सारी नीचे जमा हो जाएगी, सारी की सारी इंप्योरिटी नीचे जमा हो गई। अब हमने क्या कर दिया भाई, यहाँ पे आप कोई इनलेट डाल, आउटलेट डाल दो, है ना, आउटलेट यानी कि एक ओपनिंग कर दो यहाँ से, और यहाँ से सारा का सारा क्या और निकाल लो आप। तो अब ये किसके लिए पॉसिबल है, ये सिर्फ और सिर्फ सल्फाइड ओर के लिए पॉसिबल है। किसके लिए, सल्फाइड ओर्स के लिए पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि यही सल्फाइड ओर ही है जो ऑयल से मिक्स हो जाते हैं। तो जैसे एग्जांपल बताऊं तो इसके लिए आप एग्जांपल ले लो कॉपर पाइराइट CuFe2S, और आप ले लो जिंक सल्फाइड, इसको जिंक ब्लेंड बोलते हैं, क्या बोलते हैं, जिंक ब्लेंड। और ये हमारा कॉपर पाइराइट, थोड़ा जगह कम होने के वजह से थोड़ा थोड़ा सा लिख रहा हूं, समझ जाना, कॉपर पाइराइट।
तो ये सल्फाइड ओर्स है, तो सल्फाइड ओर का ही फ्रॉथ फ्लोटेशन हो सकता है। तो इसलिए बेटा यानी कि गंदगी निकालने के लिए, इंप्योरिटीज निकालने के लिए अलग अलग प्रोसेस है, है ना। मान लो गैंग और ओर दोनों का वजन अलग हो तो भाई ग्रेविटेशन से करेंगे, उसमें दो अलग अलग टेबल का इस्तेमाल करके या हाइड्रोलिक सेपरेशन पानी से। अब अगर मान लो एक मैग्नेटिक है, प्रिंसिपल देखो इसमें क्या प्रिंसिपल है इसका कि एक मैग्नेटिक होगा दूसरा नॉन मैग्नेटिक, तो जो मैग्नेटिक होंगे वो मैग्नेटिक रोल से चिपक के अलग हो जाएंगे, नॉन मैग्नेटिक वाले अलग हो जाएंगे। दूसरा तरीका, अगर वो सल्फाइड ओर होगा यानी कि ऑयल लविंग होगा तो हम क्या करेंगे, फ्रॉथ फ्लोटेशन। अब एक और मेथड है हमारा, फोर्थ मेथड, जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, फोर्थ मेथड वो है हमारा, यहाँ पे लिखता हूँ बेटा फोर्थ मेथड जो है हमारा, ठीक है, फोर्थ मेथड वो है हमारा लीचिंग, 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 ठीक है। इसमें क्या होगा, इसका प्रिंसिपल ये है कि इसमें से कोई एक, हमारे पास क्या क्या है, गैंग मिक्स है किसमें, ओर में, ठीक है, इसमें से कोई और कोई एक जो है ना वो वाटर में घुल जाएगा, कोई दूसरा नहीं घुलेगा। तो यहाँ पे मेनली क्या देखते हैं हम, ओर जो होता है ना, ओर वो किसी भी सॉल्वेंट में, जरूरी नहीं है पानी हो, जैसे मैं ले रहा हूँ कॉस्टिक सोडा, कॉस्टिक सोडा बेटा एक सॉल्वेंट है, एक सॉल्वेंट है, ये घुल जाता है ओर में, तो ये घुल गया और ये इनसॉल्युबल, ये नहीं घुलेगा। गैंग क्या है हमारा, इनसॉल्युबल, और ये हमारा और सॉल्वेंट में क्या है, सॉल्युबल है, घुल जाता है। तो ये पूरी तरह मिक्स हो गया उस सॉल्वेंट में, ये पानी ले लो या कॉस्टिक सोडा ले लो, है ना, कोई सॉल्वेंट है, कोई लिक्विड है जिसमें ये मिक्स हो गया, लेकिन ये गैंग मिक्स नहीं हो पाया। फटाक से अलग कर दो, फिल्टर पेपर पे रखो, तो जो गैंग है वो निकल जाएगा और हमारा कॉस्टिक सोडा और दोनों मिक्स होके अंदर अलग हो गए, तो गैंग निकाल दिया हमने, ये तरीका है। Done, okay okay done. तो हमने क्या देखा कि किस तरह हम लोग इंप्योरिटीज को, गंदगी को, गैंग पार्टिकल को ओर से निकालते हैं, that is concentration of ore. इसके लिए चार अलग अलग प्रोसेस अभी हमने देखा और हर अलग अलग प्रोसेस का एक प्रिंसिपल था जिसके बेसिस पे काम कर रहा था। यानी कि इन चारों प्रोसेस से सारे के सारे हम ओर को नहीं अलग कर सकते हैं, अलग अलग तरीके के ओर को अलग अलग प्रोसेस से अलग करना पड़ेगा। जैसे हमने देखा पहले प्रोसेस में जो ग्रेविटेशन के बेसिस पे था कि भाई एक जो ओर और गैंग में से दोनों में से कोई एक हल्का होना चाहिए और कोई एक हेवी भारी होना चाहिए, कोई एक लाइट होना चाहिए, कोई हेवी होना चाहिए, और ग्रेविटी का इस्तेमाल करके हमने दोनों को अलग कर लिया। उसी तरह दूसरी बात करें मैग्नेटिक सेपरेशन, उसमें भाई कोई एक मैग्नेट होना चाहिए, कोई एक मैग्नेटिक होना चाहिए, कोई दूसरा नॉन मैग्नेटिक होना चाहिए, यानी कि एक ऐसा होना चाहिए जो मैग्नेट से चिपक जाए और एक ऐसा होना चाहिए जो नहीं चिपके, तो दोनों अलग हो जाएंगे। जैसे हमने देखा था कैसेटेराइट है ना, उसके अंदर टीन ऑक्साइड था। इसके अलावा आयरन का क्या था, टंगस्टेट था, जिसमें से जो आयरन वाले थे वो मैग्नेटिक थे, वो चिपक जाते हैं, और जो हमारा टीन ऑक्साइड है वो क्या हो रहा है, निकल जा रहा है गैंग। उसी तरह हमने तीसरा जो मेथड है फ्रॉथ फ्लोटेशन, वहां देखा हमने कि वहां पे हमको ऐसे और चाहिए जो क्या हो, ऑयल लविंग हो, ऑयल से चिपक जाए और पानी से नहीं चिपके, पानी में नहीं घुले, और गैंग जो है, गैंग पार्टिकल गंदगी वो पानी में घुल जाए, है ना। तो वहां पे हमने इस्तेमाल किया था सल्फाइड ओर, जैसे zinc blende, ZnS, copper pyrite, copper pyrite, sulphide ore का मतलब इस्तेमाल किया था। उसी तरह लीचिंग, लीचिंग में क्या, लीचिंग का क्या प्रिंसिपल है? लीचिंग का प्रिंसिपल है कि गैंग और ओर में से को एक घुल जाए दूसरा ना घुले, या आप ऐसा बोल दो ओर जो है वो घुल जाए किसमें, किसी सॉल्वेंट में, या तो पानी या कोई सॉल्वेंट जैसे कॉस्टिक सोडा, उसमें घुल जाए, और जो गंदगी होगी वो नहीं घुलेगी, फिर फिल्टर पेपर से इसको अलग कर देंगे। तो अगर मैं बात करूं लीचिंग की, तो लीचिंग किया जाता है बॉक्साइट ओर का, यानी कि अगर मैं बात करूं एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम की, कि एल्यूमिनियम को किस तरह हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं उसके बॉक्साइट ओर से। तो एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट कैसे करते हैं? तो पहला तरीका है भाई, फर्स्ट स्टेप हमारा वही, क्या करना फर्स्ट स्टेप, तो first step sir crushing of ore, ore को आप क्रश कर दो भाई, उसके टुकड़े टुकड़े कर दो, तोड़ दो उसको, है ना, कहां, बॉल मिल में डाल दो आप, उसके छोटे छोटे टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे या फिर वो पाउडर के फॉर्म में आ जाएगा, है ना। उसके बाद हम इसका करते हैं concentration, concentration of bauxite ore. कैसे करते हैं? तो सर ओर का बॉक्साइट ओर का कॉन्सेंट्रेशन लीचिंग मेथड से होता है। कौन से मेथड से? लीचिंग मेथड से। अच्छा, लीचिंग। अब इस लीचिंग में भी दो मेथड है, एक है हमारा बेयर्स प्रोसेस, बेयर्स प्रोसेस ये बेयर नाम के साइंटिस्ट ने दिया था, और दूसरा है हमारा हॉल्स प्रोसेस, दूसरा है हॉल्स प्रोसेस, ये हॉल नाम के साइंटिस्ट ने दिया था, ठीक। अब देखिए इस प्रोसेस में होता क्या है, ये एक केमिकल प्रोसेस है जहां पे केमिकल रिएक्शन होगा और केमिकल रिएक्शन के बाद गंदगी निकल जाएगी और जो काम की चीजें हैं वो हमको मिलेगी, ठीक है। अच्छा सर कैसे करते हैं? अच्छा देखिए, तो जो हमारा बेयर्स प्रोसेस है ना, उसमें लिया जाता है कॉस्टिक सोडा, NaOH का यूज करते हैं, कॉस्टिक सोडा का यूज। और हॉल्स प्रोसेस की बात करूं तो इसमें हम लोग यूज करते हैं potassium carbonate, Na2CO3, potassium carbonate का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं बेयर्स प्रोसेस में, तो देखिए एक टैंक लिया जाता है, एक टैंक लिया जाता है जिसको आप बोल सकते हैं डाइजेस्टर टैंक। मतलब ऐसा टैंक होता है बच्चों कि जिसमें हम बहुत ज्यादा हीट दे सकते हैं लेकिन उस टैंक को कुछ नहीं होगा, यानी कि हमारी हड्डियां तक मेल्ट हो सकती है, इतना ज्यादा टेम्परेचर दिया जाता है, ठीक है। तो उस टैंक का नाम है डाइजेस्टर टैंक, डाइजेस्टर टैंक, ठीक है, डाइजेस्ट कर देने वाला। इसमें हम लोग मिलाते हैं बॉक्साइट ओर। क्या मिलाने वाले हैं हम लोग? बॉक्साइट ओर। क्या है फॉर्मूला? Al2O3.2H2। याद कर लीजिए, ये एग्जाम में आता है, बॉक्साइट ओर का फॉर्मूला क्या है। अच्छा, हमने बॉक्साइट ओर मिला दिया और हम मिलाने वाले हैं कॉस्टिक सोडा, कॉस्टिक सोडा, दोनों का मिश्रण, दोनों का मिक्सचर हमने इसमें मिला दिया है, ठीक है। और हमने यहां पे इसको हीट दे दिया है लगभग 150 टू 180 डिग्री सेल्सियस, 150 टू 180 डिग्री, सोचो कितना ज्यादा टेम्परेचर हमने दे दिया। और हाई प्रेशर, प्रेशर जो है बहुत ज्यादा दे दिया हमने।
हाई प्रेशर और 150 टू 180 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, और हमने इसको छोड़ दिया है 2 से 8 घंटे के लिए, 2 to 8 hours. तो यहां पे क्या होता है, एक रिएक्शन होता है बेटा। ये जो हमारा कॉस्टिक सोडा है ये रिएक्शन कर लेता है बॉक्साइट ओर के साथ Al2O3.2H2, ठीक है, और ये बनाता है NaAlO2 plus H2, यानी कि यहां से हमको मिलता है सोडियम एल्यूमिनेट। अब देखो हम जानते हैं जो हमारा एल्यूमिनियम ऑक्साइड है वो होता है एम्फोटेरिक इन नेचर। एम्फोटेरिक का मतलब क्या पढ़ाया हूं, एम्फोटेरिक का मतलब होता है ऐसे ऑक्साइड्स जो एसिड से भी रिएक्शन कर ले और बेस के साथ भी रिएक्शन कर ले, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। जैसे एल्यूमिनियम ऑक्साइड हमारा एम्फोटेरिक है, जिंक ऑक्साइड हमारा एम्फोटेरिक है, ये एसिड से भी कर लेता है रिएक्शन और बेस के साथ भी। तो यहां पे कॉस्टिक सोडा हमारा बेस है, तो जब ये बेस के साथ रिएक्शन करेगा तो कैसे बिहेव करेगा, एसिडिक। तो यहां पे ये एसिडिक बिहेव करेगा, और अगर ये एसिड से करता तो बेसिक बिहेव करता। और एसिड प्लस बेस क्या देता है, सॉल्ट प्लस वाटर। तो ये हमारा सॉल्ट है और ये वाटर है, ठीक है। तो इस सॉल्ट का नाम है सोडियम एल्यूमिनेट। क्या मिला, सोडियम एल्यूमिनेट मिला, एल्यूमिनेट मिला। अच्छा, और क्या होगा, देखिए अगर यही चीज मैं बताऊं हॉल्स प्रोसेस की, अगर मैं बात करूं यही चीज हॉल्स प्रोसेस की, तो सेम चीज है। उसने कॉस्टिक सोडा की जगह क्या लिया है, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट। यहां पे हमने ले लिया बॉक्साइट और Al2O3.2H2, ठीक। क्या मिलने वाला है, सेम चीज NaAlO2, sodium aluminate. बस यहां पे कार्बोनेट है इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा और वाटर निकल जाएगा, ठीक। अब इसके बाद जो सोडियम एल्यूमिनेट मिलता है यहां से, ये सॉल्ट हमारा मिला। और जो हमारा बॉक्साइट ओर होता है ना, इसके अंदर इंप्योरिटी क्या क्या होती है आपको पता है? इस बॉक्साइट ओर के अंदर इंप्योरिटी होती है सिलिका SiO2, जिसको हम लोग रेत बोलते हैं, ठीक। इसके अलावा titanium oxide, ferric oxide Fe2O3, titanium oxide TiO2, titanium oxide, ferric oxide और सिलिका या सिलिकॉन डाइऑक्साइड, ये तीनों भी क्या होते हैं, इसके अंदर इंप्योरिटी होती है जिसको हमको निकालना है। अब इसमें से जो हमारा आयरन ऑक्साइड होता है ना, ये डिसॉल्व नहीं होता है। क्या लीचिंग का प्रिंसिपल क्या है कि और जो हमारा ओर होगा वो कॉस्टिक सोडा में डिसॉल्व हो जाएगा और इंप्योरिटी डिसॉल्व नहीं होगी तो फिल्टर पेपर से इसको निकाल देंगे। तो यहां पर हमारा जो आयरन ऑक्साइड है, मैं बोलूं अगर Fe2O3, तो ये डिसॉल्व नहीं होता है, does not dissolve in caustic soda, in caustic soda and can be separated Can be separated और can be filtered using filter paper, ठीक है। इसको फिल्टर कर लिया हमने, निकाल दिया, सेपरेट कर दिया, या बोल दो can be separated, ठीक। लेकिन सिलिका जो होता है हमारा, सिलिका और ये इंप्योरिटी, ये उसमें डिजॉल्व हो जाती है, घुल जाती है। किसमें? उस कॉस्टिक सोडा के साथ और ओर के साथ, मतलब वो घुल गया लेकिन ये अलग हो गया गैंग। अच्छा, तो हमको जो यहाँ मिला बेटा सोडियम एल्यूमिनेट NaAlO2। अब हम क्या करते हैं, इसमें पानी मिलाते हैं, इसमें इसको ठंडा करते हैं, यानी कि हम ठंडा करते हैं, ठंडा करके 50 डिग्री सेल्सियस तक इसको कम कर देते हैं। कितना था? 150 टू 180 था। कूल करते करते पानी मिला मिला के उसका टेम्परेचर को ठंडा कर दिया हमने, 50 तक कर दिया, ठीक है। तो जैसे हम वाटर मिलाते हैं, यहां हमको मिलता है NaOH और AlOH3, aluminium hydroxide. क्या मिलता है? Aluminium hydroxide. मैं रिएक्शंस को बैलेंस नहीं कर रहा हूं, बैलेंसिंग का काम आपका है, आपको खुद बैलेंस करना है, ठीक। तो कॉस्टिक सोडा और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हमको यहाँ पे मिला। अभी एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड प्रेसिपिटेट बन जाता है, मतलब नीचे जम जाता है, नीचे जम जाता है, और ऊपर रह जाता है हमारा कॉस्टिक सोडा, और इसके साथ और भी जो गैंग पार्टिकल थे जो उसमें घुल गए थे वो, फिर यहाँ से हम इसको निकाल देते हैं, है ना, ऊपर रह जाता है ये, और ये क्या होता है, प्रिसिपिटेट हो जाता है। यहाँ पे लिखता हूँ, देखो ये एरो का मतलब होता है प्रिसिपिटेट हो जाना, मतलब नीचे जाके जम जाना। अगर ये टैंक है तो इसके अंदर क्या होंगे, ऊपर कॉस्टिक सोडा रहेगा और ये नीचे जाके जम जाएगा। यहाँ से कॉस्टिक सोडा और जो अनवांटेड चीज़ें काम की नहीं है उनको निकाल देंगे और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड हमारा बच जाएगा। सेम चीज़ यहाँ पे होगी, बस फर्क क्या होगा कि जब हम सोडियम एल्यूमिनेट को पानी में मिलाएंगे तो साथ में हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी देंगे, तो हमको मिल जाएगा क्या, हमको यहाँ पे मिलेगा Na2CO3 और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। देखिए यहाँ भी हमको एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड मिला और यहाँ भी मिला, दोनों तरीके आप बना सकते हैं आप। तो उस तरीके को हम लोग बोलते हैं बेयर्स प्रोसेस, इसको बोलते हैं हॉल्स प्रोसेस। दोनों में हमको क्या मिलता है, final product aluminium hydroxide precipitate, नीचे जम जाता है। अब देखो उसको याद आपको रखने का तरीका मैं बता देता हूं। NaOH Al23, ये एसिड बेस आपको ये वाटर मिलेगा और ये सॉल्ट याद रखना, NaAlO2 salt है और ये वाटर है। आपको इसका बॉक्साइड का फॉर्मूला तो याद रखना ही है, याद रहेगा। कॉस्टिक सोडा का NaOH होता है, यहाँ हो गया। अब इसी को ये जो प्रोडक्ट मिला यही चीज को आप यहाँ लिख दो, सेम इसको इसको यहाँ लिख दिए, ठीक है। और आपको मालूम है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनने वाला है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। और हमने क्या मिलाया था, कॉस्टिक सोडा, कॉस्टिक सोडा बच गया, ठीक। यहाँ पे देखो सोडियम कार्बोनेट हमने मिलाया था, यहाँ सोडियम कार्बोनेट बच गया। यहाँ क्या मिला, NaAlO2 plus CO2 plus H2। देखो इसी चीज को हमने यहाँ लिख दिया। ऐसे याद करने का तरीका बता, देखो यही चीज है, सेम चीज यहाँ पे, और प्रोडक्ट में एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और ये निकल गया Na2CO3।
तो ये दो तरीका है, बेयर्स ने बताया था लीचिंग करने का और हॉल्स ने बताया था। तो दो अलग अलग वे हैं किस तरह हम लोग उसको लीच करते हैं। फिर लीचिंग करने के बाद तीसरा प्रोसेस हम अपनाते हैं, that is what, that is metal oxide में कन्वर्जन, और का कन्वर्जन मेटल ऑक्साइड में। उसके बाद चौथा हमारा होता है मेटल ऑक्साइड से मेटल में, मेटल ऑक्साइड से मेटल में। उसके बाद फिर हम रिफाइनिंग करते हैं, ठीक। तो फटाक से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं इरेज करके आगे बढ़ता हूँ। करूँ इरेज? ओके। तो हमारा दो स्टेप हो चुका था। पहला स्टेप क्या था? पहला स्टेप था कि हम क्रश करेंगे ओर को। क्रश करने के बाद दूसरा स्टेप था हमारा कॉन्सेंट्रेशन, यानी कि रिमूवल ऑफ इंप्योरिटीज और गैंग पार्टिकल्स, जिसमें अलग अलग मेथड हमने देख लिया। अब जो तीसरा है ना, वो है conversion of ore into metal oxides, यानी कि जो ओर होगा उसको कन्वर्ट करना है मेटल ऑक्साइड्स में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। अभी हमने देखो पढ़ा है रिएक्टिविटी सीरीज। रिएक्टिविटी सीरीज में क्या होता है याद कीजिए, कैटरीना ने कार मांगी है ना, कौन सी? ऑल्टो जेन फेरारी, याद है? ध्यान दीजिए यहां पर। बदले में हर्ष ने दी क्यूट कैटरीना को हार्ट सिल्वर ऑडी। क्लियर? हाँ चलिए, तो अभी इसमें देखिए ये सब जो है ना, ये सब है highly reactive, बहुत ज्यादा रिएक्टिव है, और ये जो है हमारे मॉडरेट है, है ना, और हाइड्रोजन के नीचे जो भी है वो क्या है, लेस रिएक्टिव, वो है लेस रिएक्टिव। अच्छा, तो जो और काम कन्वर्जन कर रहे हैं ना मेटल ऑक्साइड्स में, वो डिपेंड कर रहा है कि वो कौन सा रिएक्टिव है। अगर highly reactive मेटल है तो उसका अलग तरीके से होता है, लेस रिएक्टिव है तो उसका अलग तरीके से होता है, मॉडरेट है तो उसका अलग तरीके से होता है। तो जो हमारे मेटल ऑक्साइड्स हैं, और है, यानी कि और से हमको बनाना है मेटल ऑक्साइड्स। तो अगर मैं बात करूं highly reactive मेटल की, कि उनको हम कैसे और को मेटल ऑक्साइड्स में कन्वर्ट करते हैं, तो उनको नॉर्मली हीट करके, जैसे मैं एल्यूमिनियम की अगर मैं बात करूं highly reactive में, HR मतलब highly reactive, मैं अगर एल्यूमिनियम की बात करूं, किसकी? एल्यूमिनियम की, तो यहां पे मैं बोल दे रहा हूं कि conversion of ore into metal oxides, ठीक है। यानी कि देखो ना, अभी हमको लीचिंग से क्या मिला था, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। हमको इससे क्या बनाना है, हमको इससे बनाना है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, है ना, मेटल का ऑक्साइड, यानी कि एल्यूमिनियम का ऑक्साइड, एल्यूमिनियम की वैलेंसी 3, ऑक्सीजन की 2, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। तो इसको बहुत ज्यादा हीट किया जाता है, स्ट्रांगली हीट किया जाता है, ठीक है। लगभग आप 1000 डिग्री सेल्सियस देना पड़ता है इसको, इतना ज्यादा टेम्परेचर देते हैं, हीट करते हैं इसको, स्ट्रांगली हीट करते हैं, तब जाके ये कन्वर्ट किस में होता है, उसके ऑक्साइड्स में, ठीक है। और हमको यहां से मिल जाता है एल्यूमिना Al2O3, और यहां से पानी निकल जाएगा, ठीक है। इसका नाम क्या है, एल्यूमिना, एल्यूमिना। आप इसको बोल सकते हो कि calcination करते हैं, calcination, calcination.
अगर मैं यही बात करूं मॉडरेट रिएक्टिव की, यानी कि जो ये यहां पे जिंक हो गया, आयरन हो गया, लीड हो गया। अब मॉडरेट रिएक्टिव में क्या होता है कि ये हमारे करते हैं या तो roasting या तो calcination. ये करते हैं, roasting प्रोसेस का नाम है, और calcination, calcination, ठीक है। यहां पे भी क्या किया हमने, calcination किया, calcination किया, ठीक है। तो देखिए roasting किसको बोलते हैं और calcination किसको बोलते हैं भी समझिए। अगर हमारा ओर सल्फाइड ओर रहा, हमारा ओर सल्फाइड ओर रहा, जैसे देख लीजिए जिंक सल्फाइड, जिंक सल्फाइड, और उसको जब हम कन्वर्ट करेंगे उसके ऑक्साइड में, तब हम बोलते हैं उसको roasting. The process in which sulphide ores are converted into their oxide in excess amount of air by strong heating is known as roasting. क्या है roasting? देखिए रिएक्शन लेके बता रहा हूं। जिंक सल्फाइड का हम रिएक्शन कराते हैं ऑक्सीजन के, यानी कि हीट कराते हैं हम, strongly heat, strongly heating in excess amount of air, बहुत ज्यादा उसको हवा की जरूरत होती है, एक्सेस अमाउंट ऑफ एयर यानी कि O2। तो हमको यहां मिलता है ZnO zinc sulphide और सल्फर डाइऑक्साइड गैस बनके उड़ जाता है। सल्फर डाइऑक्साइड यहां से गैस बनके निकल गया और हमको मिल गया मेटल का ऑक्साइड, ये लाना था। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं roasting. लेकिन अगर मैं बात करूं calcination की, देखो नाम ये calcination, C for calcination, C for carbonate. तो कार्बोनेट ओर को अगर हम कन्वर्ट करेंगे उसके ऑक्साइड्स में तो इसको हम लोग बोलते हैं calcination. लेकिन यहां पे लिमिट अमाउंट ऑफ एयर, ज्यादा अमाउंट, ज्यादा एयर की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने O2 नहीं लिखा, लिमिट अमाउंट ऑफ एयर, ठीक है, लिमिट अमाउंट ऑफ एयर। यहां भी हम हीट कैसे करेंगे, स्ट्रांगली हीटिंग, स्ट्रांगली हीटिंग। तो सल्फाइड और रहेगा तो उसको बोलेंगे roasting, सल्फाइड और से ऑक्साइड बनाया तो roasting, और कार्बोनेट से बनाया मेटल ऑक्साइड तो calcination. तो डिफाइन कैसे करेंगे, चाहिए तो पॉज कर करके आप लोग लिखते रहना मैं जो बोलूंगा, ठीक है। तो क्या है भाई, the process in which sulfide ores are converted into their oxide in present in excess amount of air by strong heating is known as roasting. The process in which carbonate ores are converted into their oxides by strong heating in limit amount of air is known as calcination, है ना। तो देखो ना किस तरह हमने सल्फाइड ओर को कन्वर्ट कर दिया ऑक्साइड में, उसी तरह कार्बोनेट ओर को कन्वर्ट कर दिया हमने ऑक्साइड में। तो ये हमारा तीसरा process, conversion of ore into metal oxide. तो देखा ना, हाई रिएक्टिव के लिए अलग है, मॉडरेट के लिए अलग है। उसी तरह अगर लेस रिएक्टिव की बात करूं तो जो इसका और देखो, जैसे देखो HgS, इसका नाम है सिनेबर, याद रखना सिनेबर, एग्जाम में आ चुका है ये, बोर्ड एग्जाम में, सिनेबर है ना, मर्क्यूरिक सल्फाइड नाम है इसका, मर्क्यूरिक सल्फाइड। तो इसको अगर नॉर्मली आप हीट करोगे ना ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, ठीक है, तो ये देगा हमको HgO और SO2 sulphur dioxide, ठीक है। तो यहां से क्या मिलेगा हमको, मर्क्यूरिक ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। याद रखिए आप रिएक्शंस को आप बैलेंस करते रहना बच्चों, मैं बार बार बोल रहा हूं, मैं बैलेंस नहीं कर रहा हूं, ठीक है, ये आपको काम सौंप रहा हूं मैं, क्योंकि बैलेंसिंग हमने पहले चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ रखा है। अच्छा, तो क्या आप देख रहे हो कि अलग अलग है, highly reactive का जो हो रहा है कन्वर्जन वो अलग तरीके से है ना, मॉडरेट रिएक्टिव का अलग तरीके से, लेस रिएक्टिव का अलग तरीके से। तो ये हमारा हो गया तीसरा प्रोसेस, ठीक है। और जहां पे हमने एल्यूमिनियम का भी देख लिया कि एल्यूमिनियम का कैसे calcination होता है। उसके बाद जो हमारा फोर्थ प्रोसेस है वो है conversion of metal oxides into metal, या आप बोल दो reduction of metal oxides into metal, यानी कि अब उस मेटल ऑक्साइड्स को किसमें कन्वर्ट करना है, मेटल में। ये हमारा चौथा प्रोसेस है। तो देखो फिर से सेम, highly reactive के लिए अलग होगा और मॉडरेट के लिए अलग होगा, लेस के लिए अलग होगा। जैसे मैं अगर बात कर रहा हूं highly reactive के लिए, उससे पहले मैं मॉडरेट का बताता हूं तो हाईली ज्यादा समझ में आएगा। अच्छा, तो मॉडरेट रिएक्टिव की अगर मैं बात करूं तो हमको क्या मिला है यहाँ पे, ऑक्साइड। ऑक्साइड को किसमें कन्वर्ट करना है, उसके ओरिजिनल मेटल में, यानी कि अब ऑक्साइड से अब फाइनली हमको मेटल मिलने वाला है। तो यहां पर जो हमको मिलता है, जैसे मॉडरेट में हमारा आ गया जिंक आ गया बच्चों, देखो ये जिंक हो गया, आयरन हो गया, लीड हो गया, तो ये लिख लीजिए जैसे आयरन हो गया, आयरन लिख रहा हूँ, लीड हो गया या आयरन हो गया, ठीक है। तो आयरन का जो ऑक्साइड है, लीड का जो ऑक्साइड है, आयरन बार बार बोल रहा हूँ, जो लीड का ऑक्साइड है, इसको हम लोग रिड्यूस कर देंगे इसके ऑक्साइड्स में बाय यूजिंग रिड्यूसिंग एजेंट, यानी कि हम मिला देते हैं यहाँ पे कोक, कार्बन। कोक में क्या होता है, कार्बन होता है, और ये रिएक्शन कर लेगा, ये बनाएगा CO carbon monoxide, और यहां से निकल जाएगा लीड। तो जो एलिमेंट हम यहां पे इस्तेमाल करते हैं उसको रिड्यूस करने में, है ना, ऑक्साइड्स को रिड्यूस करने में, ऑक्साइड टू मेटल, उसको हम लोग बोलते हैं रिड्यूसिंग एजेंट। तो कार्बन यहां पे कैसा काम कर रहा है, रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है। अब यहां पे हम कार्बन के अलावा दूसरी चीज भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे लीड ऑक्साइड में हम यहां पे इस्तेमाल कर सकते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, तो ये बनाएगा ये CO2 और यहां से लीड निकल जाएगा। इसके अलावा और बात करूं तो हम यहां पे लीड और कार्बन मोनोऑक्साइड की जगह हाइड्रोजन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे देखो PbO plus H2, ये क्या बनाएगा, H2O plus Pb। तो कोक हो गया यानी कि कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, हाइड्रोजन हो गया, इसके अलावा अमोनिया हो गया, ये सब का इस्तेमाल कर सकते हैं एज अ रिड्यूसिंग एजेंट। तो ये तीनों हमारे क्या हैं, ये तीनों है रिड्यूसिंग एजेंट, एजेंट, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं जिंक की, तो याद रखिएगा very very important, zinc only can be reduced by using coke. Zinc oxide को सिर्फ और सिर्फ हम कोक से ही अलग कर सकते हैं, ये दोनों से अलग नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा कि कोई भी इस्तेमाल आप कर सकते हो इसमें, लेकिन जिंक के केस में सिर्फ और सिर्फ कोक यानी कि कार्बन, तो ये बनाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड और यहां से जिंक निकल जाएगा। अब हमारा मेटल आजाद हो चुका है, है ना। ये तरीका हो गया। और अगर लेस रिएक्टिव की बात करूँ ना, तो लेस रिएक्टिव इतने ज्यादा, क्योंकि वो किसी से रिएक्ट ही नहीं करते हैं, तो वो हमारे नॉर्मल हीटिंग में, जैसे ना मर्क्यूरी HgO या आप ले लो कॉपर ऑक्साइड Cu, normal आप हीट कर दोगे ना तो यहाँ से मर्क्यूरी निकल जाएगा और यहाँ से कॉपर निकल जाएगा। मतलब एक नॉर्मल हीटिंग में हम मर्क्यूरी और कॉपर को क्या कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं नॉर्मल हीटिंग में, ठीक है। मतलब यहाँ पे कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं है। तो अगर मैं बोलूं तो यहाँ पे ऐसे बोल दो आप, no reducing agent is required in reduction, reduction में कोई रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं है। और यहां पे रिडक्शन में क्या चाहिए, यहां पे रिडक्शन में चाहिए कोक या हाइड्रोजन या कार्बन मोनोऑक्साइड, लेकिन जिंक के लिए सिर्फ और सिर्फ कोक कार्बन, है ना। उसी तरह एल्यूमिनियम में, एल्यूमिनियम के लिए कुछ चाहिए क्या यहाँ पे highly reactive के, तो highly reactive का बात करते हैं कि highly reactive जो होते हैं ना बच्चों, ये ऑक्साइड के साथ मोस्ट स्टेबल होते हैं। मतलब जैसे मैं बात करूं एल्यूमिनियम ऑक्साइड की Al2O3, तो ये ऑक्साइड के साथ ज्यादा कंफर्टेबल होते हैं, मतलब बहुत अच्छे स्टेबल होते हैं, जल्दी यहां से ऑक्सीजन से हटना नहीं चाहते क्योंकि ये highly reactive मेटल है, ये ऑक्सीजन से जल्दी रिएक्शन कर लेते हैं और बहुत अच्छे स्टेबल होते हैं, तो वहां से ऑक्सीजन निकालना नहीं चाहते हैं। तो ऑक्सीजन निकालना नहीं चाहते तो फिर क्या करेंगे भाई, तो इसके लिए एक अलग केमिस्ट्री में आता है प्रोसेस जिसका नाम है electrolysis, electrolysis या आप बोल दो इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी देके हम क्या करते हैं, यहां से इसको रिड्यूस करते हैं। तो highly reactive में क्या बोलोगे आप कि highly reactive जो होते हैं वो मोस्ट स्टेबल होते हैं, इसीलिए हम यहाँ पे कोई रिड्यूसिंग एजेंट इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन कराते हैं। तो क्या है सर ये इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, चलो देख लेते हैं। तो फटाक से एक काम करो, स्क्रीनशॉट ले लो ताकि ये वाला पार्ट इरेज करके फिर आपको एक्सप्लेन करूं, है ना। और ये एल्यूमिनियम में होता है इसलिए एल्यूमिनियम में ही क्लियर कर दूंगा, तो हमारा एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम भी हो जाएगा। तो फटाक से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन मतलब हम electrolysis करने वाले हैं, ठीक है। तो आप इसी का एग्जांपल ले लो एल्यूमिना का, हमको क्या मिला एल्यूमिना, ठीक है, क्योंकि highly reactive मेटल है ना एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम का हम देख भी रहे थे एक्सट्रैक्शन, देखो ना 3 स्टेप देख लिया तो पूरा 5 कर देते हैं, इसका कंप्लीट ही कर देते हैं। हाँ, तो हम इसमें क्या लेते हैं, हम इसमें एक टैंक लेते हैं स्टील का, एक स्टील का टैंक लेते हैं, ठीक है, जिसकी मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होगी, मतलब अगर हम बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ में डालें तो उसको, उस टैंक को कुछ नहीं होना चाहिए। और हम जानते हैं जो हमारा आयरन है, स्टील है, ठीक है, उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई होता है, मतलब वो अच्छा खासा बर्दाश्त कर सकता है, ठीक है। और हमने इस टैंक में डाल दिया है मोल्टेन एलुमिना को। क्या डाल दिया है? पिघले हुए एलुमिना को, ठीक है। इसके अंदर है मोल्टेन एलुमिना और इसका मेल्टिंग पॉइंट आपको पता है 2000 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा है, यानी कि मोर देन 2000 डिग्री सेल्सियस, इतना ज़्यादा इसका मेल्टिंग पॉइंट है। किसका? एलुमिना का। उस मोल्टेन एलुमिना को हमने स्टील टैंक के अंदर डाल दिया, ठीक है। और स्टील टैंक में एक चीज़ हमने किया, क्या किया देखो यहाँ पे मैं रेड पेन से बना रहा हूँ। हमने यहाँ पे की है एक लाइनिंग, जिसको हम बोलते हैं कैथोड की लाइनिंग। क्या मैं भी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, पहले मैं मुझे बना ड्रॉ कर लेने दो। इसको हम लोग बोल रहे हैं कैथोड लाइनिंग, जो नीचे की साइड किया गया है और साइड बाय साइड भी किया गया है, ठीक है, कैथोड की लाइनिंग। और यहां पे हमने तीन रॉड डाल दिए हैं, जरूरी नहीं है तीनों भाई, चार हो सकते हैं, पांच हो सकते हैं, कितना भी आप ले लो, ठीक है। चलो यहां पे हमने रॉड डाल दिया और इनका कनेक्शन हमने कर दिया है एक बैटरी के साथ। किसके साथ? बैटरी के साथ। ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इससे जुड़ा हुआ है और ये इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे है प्लस और ये वाला पार्ट यहां से, ये रेड वाले पार्ट से, ठीक है, इस तरह आया है और ये है माइनस माइनस, ठीक है। अभी देखिए यहां पे हमने कार्बन का रॉड लिया है, आप बोलते हो ग्रेफाइट के रॉड। ये जो है ना, ये तीनों जो ब्लू कलर से मैंने बनाए हैं, तीनों भी क्या है, कार्बन के रॉड है, तीनों हमारे कार्बन के रॉड है, या आप बोल दो कि ग्रेफाइट के रॉड है, ठीक है। ग्रेफाइट में क्या होता है, कार्बन ही तो होता है, ठीक। और इनका कनेक्शन हमने किया है पॉजिटिव के साथ, है ना। बैटरी में दो टर्मिनल होता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो पॉजिटिव के साथ इसका कनेक्शन क्या है, तो इसको हम लोग बोलते हैं एनोड। तो ये क्या है, ये है हमारे एनोड, एनोड, यानी कि इनका कनेक्शन हमने क्या है पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, मतलब ये क्या है, positive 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 positive. Clear? ध्यान दीजिए, बहुत आसान है अभी। और हमने इसका कनेक्शन किया है, ये जो लाइनिंग दिख रही है आपको, ये ग्रेफाइट की लाइनिंग है। किसकी लाइनिंग है, या बोल दो वही कार्बन की लाइनिंग, ग्रेफाइट बोल दो या कार्बन बोल दो, ग्रेफाइट की लाइनिंग कर दी है, ठीक है। और इस लाइनिंग का कनेक्शन हमने कार्बन क्यों लिया भाई, ग्रेफाइट क्यों लिया, क्योंकि वो बहुत अच्छा गुड कंडक्टर होता है भाई, इसलिए लिया, ठीक है, बाकी कोई मसला नहीं।
तो ग्रेफाइट लाइनिंग, इसका कनेक्शन हमने कर दिया माइनस के साथ, तो माइनस के साथ कर दिया तो इसका नाम होता है एनोड, सॉरी कैथोड, कैथोड, क्योंकि इसका कनेक्शन हमने माइनस के साथ किया। तो मतलब ये क्या है, minus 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 minus, negative charge है, ये नेगेटिव चार्ज है, minus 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 है। अच्छा, और हमने क्या डाल रखा है इसके अंदर, इसके अंदर हमने डाल रखा है मोल्टेन एल्यूमिना, पिघला हुआ एल्यूमिना, लेकिन उसका मेल्टिंग पॉइंट इतना ज़्यादा है कि हम क्या करते हैं, बाहर से एक कैटलिस्ट मिलाते हैं जिसका नाम है क्रायोलाइट, Na3AlF6, और फ्लोरोस्पर, जिसका फॉर्मूला होता है CaF2। याद रखिएगा ये एग्जाम में आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है, जो जो इंपॉर्टेंट है वही बोल रहा हूँ, वरना आप बोलोगे सब तो बोल रहे हो आप एग्जाम में। ये क्रायोलाइट और फ्लोरोस्पर आपसे पूछा जाएगा एक मार्क के लिए कि बताओ हम ऐसा क्या मिलाते हैं कि इसका मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाता है, तो आप बोलना दो कंपाउंड जिसका नाम है क्रायोलाइट और फ्लोरोस्पर, Na3AlF6 और CF2, ये कैटलिस्ट के जैसा काम करता है, यानी कि उसके रिएक्शन करने की टेंडेंसी को बढ़ा देता है बिना इसमें पार्टिसिपेट किए हुए, और इसको मिलाने की वजह से इसका हमारा मेल्टिंग पॉइंट जो है, इसका मेल्टिंग पॉइंट हो जाता है अब 1000 डिग्री सेल्सियस, डायरेक्ट आधा हो जाता है देखो, ठीक है। अब मेल्टिंग पॉइंट हो गई कम, और हमने इसका कनेक्शन कर दिया है बैटरी के साथ, या बोल दो आप इलेक्ट्रिसिटी के साथ, करंट दे रहे हैं हम, ठीक। तो जैसे ही हम करंट देंगे क्या होगा, इसके अंदर है एल्यूमिना, ठीक है, यानी कि इसके अंदर है एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन, ठीक है। हम जानते हैं जो highly reactive मेटल है ना, वो आसानी से इलेक्ट्रॉन का लॉस कर देते हैं, इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे और इलेक्ट्रॉन को लूज करके बन जाएंगे कटायन, यानी कि वो बहुत आसानी से आयंस देंगे। जैसे मैं बात करूं एल्यूमिनियम की तो ये देगा Al3+, उसी तरह मैग्नीशियम की तो Mg2+, यानी कि ये करेंगे इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देते हैं। देखो ना, हम जानते हैं एल्यूमिनियम का होता है 283, तो लास्ट में 3 इलेक्ट्रॉन है, इसको ऑक्टेट कंप्लीट करना है यानी कि 8 कंप्लीट करना है तो 3 इलेक्ट्रॉन दे देगा, इसलिए इसकी वैलेंसी भी 3 होती है, मतलब ये बनाएगा Al3+, है ना, ब्लू से लिखता हूं Al3+, और ये O2-, क्योंकि ये 2 लेता है बेटा ऑक्सीजन है, तो Al3+ और O2-। तो ये प्लस वाले हैं, बताओ प्लस वाले कहाँ जाएंगे, माइनस के पास। माइनस कहाँ पे है, ये कैथोड की लाइनिंग, यानी कि जो एल्यूमिनियम है वो नीचे की तरफ भागेगा, ऐसा एल्यूमिनियम है ना, जितने भी एल्यूमिनियम रहेंगे वो नीचे आके जमा होने लगेंगे। और जो ये ऑक्सीजन है ये क्या करेंगे बेटा, जो भी ये ऑक्सीजन है ये प्लस वाले की तरफ भागेंगे, प्लस वाले की तरफ यानी कि कहाँ, एनोड की तरफ। तो क्या बोलोगे आप, ऑक्सीजन कहाँ जा रहा है, ऑक्सीजन कहाँ जा रहा है, ऑक्सीजन जा रहा है एनोड की तरफ, और एल्यूमिनियम कहाँ जा रहा है, एल्यूमिनियम जा रहा है कैथोड की तरफ।
तो दोनों अलग हो गए, एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन दोनों अलग हो गए। ऑक्सीजन यहाँ चला गया इस पे एनोड के पास और एल्यूमिनियम नीचे आ गया। फिर यहाँ पे क्या कर दो आप, एक आउटलेट लगा दो और यहाँ पे एक भाई आप कलेक्टर या कोई गैलन रख दो और पूरा पूरा एल्यूमिनियम आप मोल्टन स्टेट में, पिघले हुए स्टेट में कलेक्ट कर लो। इस तरह हम लोग एल्यूमिनियम का एक्सट्रैक्शन कर सकते हैं। यानी कि हमने जो रिडक्शन किया वो कैसे किया, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन किया, यानी कि electrolysis किया, फायदा उठाया, जो मेटल प्लस चार्ज देते हैं उसका फायदा उठाया है ना, प्लस चार्ज की वजह से वो कैथोड के पास चले जाएंगे और इस तरह हम क्या कर देंगे, उसको अलग कर देंगे। क्लियर हुआ? अभी देखो इसका एक रिएक्शन इंपॉर्टेंट है कि एनोड पे क्या हुआ, कैथोड पे क्या हुआ, ठीक है, जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ। देखिए एट एनोड, एनोड पे क्या हुआ, तो याद रखिएगा एनोड पे हमेशा ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन हमने chemical reaction and equation chapter पढ़ा हुआ है बच्चों, तो हमको ऑक्सीडेशन पता होना चाहिए। क्या होता है ऑक्सीडेशन? ऑक्सीडेशन का मतलब होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर कोई चीज, कोई भी कंपाउंड इलेक्ट्रॉन को लॉस कर रहा है तो उसको बोलते हैं ऑक्सीडेशन, कोई दूसरा गेन कर रहा है तो उसको बोलते हैं रिडक्शन। ये आना चाहिए। अगर डिटेल में जानना है तो जाके केमिकल रिएक्शन वाले वीडियो में देख लीजिए। एनोड पे क्या होगा? एनोड पे होगा ऑक्सीडेशन और कैथोड पे होगा रिडक्शन। तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो बताओ मुझे एनोड पे कौन जा रहा है? एनोड पे जा रहा है हमारा ऑक्सीजन। तो एनोड पे क्या हो रहा है? ऑक्सीजन जा रहा है, ठीक है। कहां जा रहा है? एनोड के पास। क्या करने जा रहा है, क्यों जा रहा है भाई? क्योंकि ये माइनस चार्ज है, प्लस वाले के पास जाएगा तो न्यूट्रल हो जाएगा। अपने माइनस चार्ज को खत्म करने जा रहा है, तो अपने माइनस चार्ज को खत्म कैसे करेगा? जब वहां पे चला जाएगा, है ना। तो देखिए ये गया यहाँ पे और मान लीजिए इसने अपने माइनस चार्ज को खत्म कर दिया, और ऑक्सीजन गैस के फॉर्म में होता है, और ऑक्सीजन कभी भी अकेला नहीं होता है, डायएटॉमिक होता है, इसीलिए हम 2 लिखते हैं। यहाँ पे आयंस था इसीलिए यहाँ पे 2 नहीं लिखा, ठीक है। आयंस अकेले होते हैं, लेकिन ऑक्सीजन अपने रियल स्टेट में हमेशा 2 के फॉर्म में होता है, डायएटॉमिक होता है। तो ये क्या किया, अपने जो इसने जो कर्ज ले रखा था, कर्ज को खत्म करने के लिए गया, क्योंकि कर्ज अच्छी चीज है क्या, माइनस में नहीं ना, तो वो अपने कर्ज को खत्म करने गया और गैस बन गया, ठीक है। तो मैं पहले स्टेप ओ लिख रहा हूं, ओ, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे एक दो माइनस है, दो माइनस है और इधर एक भी माइनस नहीं है, तो इसको हमको बैलेंस करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम दिखाएंगे ऐसा दो माइनस, दो इलेक्ट्रॉन माइनस, यानी कि इधर भी दो माइनस, इधर भी दो माइनस, दो इलेक्ट्रॉन माइनस, ठीक है। लेकिन मैंने क्या बोला, ऑक्सीजन डायएटॉमिक है, हमेशा 2 के फॉर्म में होता है, तो यहाँ पे O2 है, लेकिन यहाँ पे एक है, तो यहाँ पे अगर 2 है यहाँ पे एक है तो बैलेंस नहीं है, तो उसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे 2 लगाना पड़ेगा। 2 लगाओगे तो 2 2 ज़ा 4, यानी कि ये हो गया 4 माइनस। तो यहाँ पे 2 के जगह कितने इलेक्ट्रॉन लोगे सर? 4 इलेक्ट्रॉन, तो 4 माइनस। अब इसको देखकर डरना मत, कितना आसान है देखो ना, नॉर्मल सा है, ठीक है। उसी तरह अगर मैं बोलूँ कि कैथोड पे क्या हुआ, चलो बताओ कैथोड पे क्या हुआ।
वो प्लस वाला चार्ज है, वो प्लस चार्ज क्या करेगा, वो वैसे भी डोनेट करना चाहता है, वो दे देगा, किसके पास जाएगा, वो माइनस के पास जाएगा। तो एल्यूमिनियम पे 3+ है, वो कहाँ जाएगा, कैथोड पे। क्या करने जाएगा, इस प्लस चार्ज को हटाने के लिए, है ना, ताकि वो स्टेबल हो जाए। अच्छा, तो कैसे करेगा वो, तो देखो ये जो हमारा एल्यूमिनियम है ये बन गया सॉलिड, ठीक है, सॉलिड फॉर्म में होता है। ये मान लो एक्वस पिघला हुआ है, ठीक है, पिघला हुआ है, ठीक है, मैंने सॉलिड लिख दिया है। तो एल्यूमिनियम 3+ से एल्यूमिनियम बना, तो यहाँ पे 3+ है, यहाँ पे 0 है, तो क्या करूँ मैं, इसी साइड 3 इलेक्ट्रॉन माइनस लिख देता हूँ, 3 + 3 माइनस बराबर हो गया, और Al इधर 1 है, इधर भी 1 है, तो ये हो गया हमारा कैथोड पे रिएक्शन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एनोड पे कौन सा रिएक्शन हो रहा है और कैथोड पे कौन सा हो रहा है, और क्या, ये समझ में आया, कितना आसान है। ये हो गया हमारा एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम भी हमारा हो गया पूरी तरह, ठीक है। और पांचवा जो प्रोसेस है उसमें क्या करते हैं हम लोग, प्यूरिफिकेशन करते हैं। क्या कर देते हैं हम, प्योर कर देते हैं, ठीक है। तो वो प्योर कैसे करते हैं तो उसको समझेंगे। तो पहले फटाक से क्या करो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि मैं इरेज करके फटाक से प्यूरिफिकेशन को कंप्लीट करूं। ओके, तो ये चार स्टेप समझ में आए, किस तरह हमने चार स्टेप्स कंप्लीट किए, है ना, कि Metallurgy में पूरा पूरा मेटल को किस तरह स्टार्ट कर रहे हैं, हाईली के लिए अलग, मॉडरेट के लिए अलग, लेस रिएक्टिव के लिए अलग, ठीक है, ठीक है ना। तो चार स्टेप हो गए हमारे कंप्लीट, एक एक करके वन बाय वन। पांचवा है हमारा प्यूरिफिकेशन ऑफ मेटल, ठीक है। तो चौथे स्टेप पे हमने क्या देखा, चौथे स्टेप पे हमने देखा रिडक्शन किस तरह किया जाता है। highly reactive रहेगा तो भाई इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग इस्तेमाल करना पड़ेगा, ऐसे नहीं होगा काम क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं ऑक्साइड के साथ। अगर मॉडरेट रहेगा तो कैसे करेंगे हम, रिड्यूसिंग एजेंट इस्तेमाल करेंगे, जिंक के लिए कोक, बाकी के लिए कार्बन, कोक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हाइड्रोजन भी और कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए। लेस रिएक्टिव को भाई रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत ही नहीं है, है कि नहीं, हीट करो कहानी खत्म हो जाएगी। हाँ, एक चीज़ और मैं बता दूं इसी में बेटा रिडक्शन में ही, कि जो हमारे मॉडरेट होते हैं ना, मॉडरेट, जैसे मैं बात करूं मैग्नीज डाइऑक्साइड, ठीक है, या मैं बात करूं आयरन ऑक्साइड, ये क्या है, मॉडरेट है, ठीक है। यहाँ पे सीरीज में मैग्नीज नहीं है लेकिन मैग्नीज भी मॉडरेट है, ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होते हैं। तो इनका अगर मुझे रिडक्शन करना रहे तो इनके रिडक्शन के लिए हम लोग सोडियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम इस तरह के मेटल इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मेटल सोडियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम, ये मेटल का इस्तेमाल करके हम इसका भी रिडक्शन कर सकते हैं। जैसे देखो यहां पे मैंने लिख दिया Al, ये बनाएगा Al2O3 plus manganese, देखो मैग्नीज अलग हो गया और एल्यूमिनियम ऑक्साइड मिल गया, है ना। यहां पे बेटा ये रिएक्शन होता है ना, ये बहुत ही ज्यादा हीट रिलीज होता है, मतलब they are highly exothermic. Exothermic, exothermic का मतलब क्या, हीट रिलीज होता है, मतलब large amount of heat is released here, बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ हीट रिलीज होता है। और जो मिलता है हमको एल्यूमिना, एल्यूमिना एकदम पिघला हुआ मोल्टेन स्टेट में, है ना। और मैंने क्या बोला, उसकी मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है, हाई हो जाती है, मतलब 2000 डिग्री सेल्सियस के करीब पहुंच जाती है। तो उसी तरह ये हमारा फेरिक ऑक्साइड है, या बोल दो आयरन ऑक्साइड, ठीक, फिर से एल्यूमिनियम लगाएंगे क्या बन जाएगा भाई, Al2O3 और Fe। तो यहाँ पे जो एल्यूमिनियम, इस प्रोसेस से जो हमको एल्यूमिना मिलता है, यानी कि आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम को मिला के जो एल्यूमिना मिलता है ना, एल्यूमिना, इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं किसमें, इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं ज्वाइन करने में। जो रेलवे ट्रैक होता है हमारा, रेलवे ट्रैक, उसमें क्रैक आ जाता है, या फिर कोई बड़ी बड़ी मशीन होती है उसमें क्रैक आ जाता है, तो उस क्रैक को ज्वाइन करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। और इसको हम लोग बोलते हैं थर्मिट रिएक्शन। याद रखना, thermite reaction, thermite reaction. Thermite reaction किसको बोलते हैं? ऐसा रिएक्शन जिसमें लार्ज अमाउंट ऑफ हीट हो, बहुत ज्यादा हीट हो, है ना, और उस रिएक्शन की हेल्प से क्या कर लेते हैं हम लोग, जो हमको पिघला हुआ एल्यूमिनियम मिलता है, एल्यूमिना मिलता है, उससे हम क्रैक, जो भी जहाँ भी क्रैकिंग रहती है, चाहे वो रेलवे ट्रैक हो या बड़ी बड़ी मशीन्स हो, उसके क्रैक को फिलअप करने में काम आ जाता है। ठीक है, ठीक है सर, चलिए ये हो गया हमारा। और हाँ, एक चीज़ और ध्यान में रखना कि यहाँ पे जो रिडक्शन हम कर रहे हैं इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग में, हम बार बार क्या करते हैं, एनोड को हमको चेंज करना पड़ता है। इसमें एक कमी है, इसमें एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है कि बार बार हमको ये एनोड जो है ना, एनोड ये चेंज करना पड़ता है, ये एनोड को बार बार चेंज करना पड़ता है कंटिन्यूअसली। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन बार बार उस पर जाएगा और ऑक्सीजन जाएगा तो ऑक्सीजन क्या करेगा, इसको खराब कर देगा, है ना, क्योंकि वहां पे कार्बन है, कार्बन और ऑक्सीजन आपस में रिएक्शन भी कर लेते हैं और वो धीरे धीरे खराब हो जाएगा, गैस बनता जाएगा। तो इसीलिए हमको कंटिन्यूअसली चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, तो हो सकता है एग्जाम में आए कि भाई बताओ कि क्या एनोड चेंज करना पड़ता है, एनोड बार बार चेंज करना पड़ता है, तो हाँ चेंज करना पड़ता है। तो क्यों करना पड़ता है? क्योंकि ऑक्सीजन गैस उस पर बार बार लिबरेट होते हैं और उससे हमारा एनोड खराब हो जाएगा, इसीलिए हमको एनोड को बराबर, है ना, पीरियड टाइम पे चेंज करना पड़ेगा उसको। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। तो पूरी मेरे ख्याल से एक्सट्रैक्शन जो है मेटल्स का, तो चार प्रोसेस हो गए। अब देखेंगे हम पांचवा हमारा, that is purification, या आप बोल दो रिफाइनिंग। ठीक है, तो पांचवा क्या है, रिफाइनिंग, रिफाइनिंग ऑफ मेटल या प्यूरिफिकेशन बोलो। जैसे मैं एग्जांपल ले रहा हूं कॉपर का, कॉपर मेटल की हम रिफाइनिंग कर रहे हैं। ठीक है, तो मेरे पास क्या है भाई, फिर से एक कंटेनर ले रहे हैं हम, और ये रिफाइनिंग जो होती है अलग अलग तरीका है बच्चों। जैसे हो गया डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन में क्या होता है, दो अलग अलग हमारे पास कंपाउंड होते हैं, है ना, तो उसमें क्या होता है, एक दोनों का अलग अलग होता है बॉइलिंग पॉइंट, तो दोनों के अलग अलग बॉइलिंग के पॉइंट से जो पहले बॉयल होता है उसको अलग कंटेनर में अलग कर लिया, दूसरे को बाद में अलग किया, ठीक है, उसको डिस्टिलेशन बोलते हैं। खैर ये सिलेबस में नहीं जाने दो इसको, मैं समझाता हूँ, इसको इग्नोर करो क्या बोला मैंने, ठीक है। डिस्टिलेशन वगैरह आगे पढ़ना है हमारे जो सिलेबस में, यानी थोड़ा बहुत अगर हमको जानना है तो मेटल की रिफाइनिंग में हम देखेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग। इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग यानी कि रिफाइनिंग कैसे होती है, तो electrolysis के जरिए। जैसे यहां पे हम देंगे दो रॉड, दो रॉड, फिर से एक रॉड क्या होता है एनोड, और एक रॉड क्या होता है हमारा कैथोड, ठीक। तो यहां पे मैं ले रहा हूं इम्प्योर मेटल, जो प्योर नहीं है, और ये ले रहा हूं मैं प्योर मेटल, मेटल जो हमारा ये प्योर, ठीक है, प्योर है ये। और यहां पे मैं सॉल्यूशन ले रहा हूं, याद रखिएगा जो हम रॉड लेते हैं ना, ये रॉड जो है, रॉड का नाम क्या है बेटा, एनोड और कैथोड, मेटल के रॉड है, कॉपर का रॉड है। तो जो रॉड हम लेते हैं, ठीक है, ये दोनों भी मेटल के रॉड है। कौन सा मेटल, कॉपर का, एक प्योर है और एक इम्प्योर। तो जिस मेटल का आप रॉड लेते हैं उसी का सोल्यूशन लेते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइट। जैसे कॉपर का लिए तो हम कॉपर का सोल्यूशन लेते हैं, यहाँ पे लेते हैं कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट ये क्या काम करता है, इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं इसको। इलेक्ट्रोलाइट मतलब ऐसा सोल्यूशन जहां से करंट फ्लो हो सकता है, ठीक, क्योंकि ये किसमें टूट जाएगा, Cu2+ में, ये टूटेगा Cu2+ में, Cu2+ में। अच्छा, तो अभी देखिए ये हमारा, हमने कनेक्शन कर दिया इसका मान लो बैटरी के साथ, ये हमारा हो गया प्लस, ये हमारा हो गया माइनस, ठीक है। तो प्लस है तो ये क्या हो जाएगा हमारा एनोड हो जाएगा क्योंकि प्लस के साथ कनेक्शन है, और ये हमारा कैथोड हो जाएगा क्योंकि माइनस के साथ कनेक्शन है, ठीक है। और करंट का फ्लो कैसे होता है, प्लस से माइनस की तरफ करंट आएगा यहाँ से ऐसा ऐसा ऐसा, फिर ये क्या इलेक्ट्रोलाइट है, मतलब यहाँ से करंट बहेगा, यहाँ से करंट जाएगा यहाँ पे, और फिर यहाँ इस तरह से घूमता रहेगा। अच्छा ठीक है। और उसी के अपोजिट में इलेक्ट्रॉन उल्टे डायरेक्शन में भागता है, यानी कि करंट अगर ऐसे जा रहा है तो इलेक्ट्रॉन उल्टा भागता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन ऐसे जाएगा, इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन जाएगा, इस डायरेक्शन में ऐसे आएगा आएगा, और यहाँ पे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएंगे। और तो क्या होगा, ये क्या हो गया हमारा पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। तो यहां से बेटा इस सॉल्यूशन में यहां से Cu2+ टूट टूट के नीचे आएगा, Cu2+ टूट टूट के नीचे आएगा, देखो यहां से इस सॉल्यूशन में आ रहा है। और यहां पे क्योंकि ये माइनस चार्ज है तो माइनस चार्ज को खींचेगा, माइनस चार्ज को खींचेगा, तो Cu2+ यहां से जाएगा। जैसे मैं बात करूं कॉपर सल्फेट की, तो इस सॉल्यूशन का कलर होता है ब्लू। कैसा होता है इसका कलर? ब्लू। इसका कलर चेंज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा चेंज? क्योंकि जितने Cu2+ बेटा यहां से इसमें जाएंगे उतना ही Cu2+ नीचे आता रहेगा, आता रहेगा। देखो ना, यहां से Cu2+ टूट टूट के कहां जा रहे हैं? इस कैथोड के पास, और उतना ही Cu2+ यहां से निकलते निकलते हुए आ रहा है। तो एक टाइम आएगा क्या होगा, इसका पूरा पूरा साइज छोटा हो जाएगा और इसका साइज बड़ा हो जाएगा।
तो इसका साइज छोटा होगा, इसका साइज बड़ा होगा। तो ये क्या है, इम्प्योर। तो यहाँ से जितने भी कॉपर रहेंगे प्योर प्योर कॉपर वो सब यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ से इसके पास चले जाएंगे। तो पूरा का पूरा प्योर कॉपर यहाँ पे जमा हो जाएगा और जो इम्प्योरिटी, जो गंदगी रह जाएगी वो यहाँ पे जमा रह जाएगी और पूरा पूरा प्योर कॉपर यहाँ से निकल के अलग हो जाएगा। तो इस तरह हम लोग करते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग। आया समझ में किस तरह हमने कॉपर को अलग किया, electrolysis का इस्तेमाल किया है ना, और हमने अलग कर दिया, ठीक है। तो ये था हमारा रिफाइनिंग। तो इस तरह बेटा टोटल 5 स्टेप्स हैं। पहला हमारा क्या है, क्रशिंग, तोड़ देना उसको। दूसरा क्या है हमारा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर। तीसरा क्या है हमारा, conversion of ore into metal oxides. चौथा क्या है, मेटल ऑक्साइड इंटू मेटल यानी कि रिडक्शन। और पांचवा है हमारा रिफाइनिंग यानी कि प्यूरिफिकेशन। इस तरह अलग अलग मेटल्स के लिए अलग अलग तरीके का प्यूरिफिकेशन है, अलग अलग तरीका रिफाइनिंग का तरीका है। और फिर फाइनली तब जाके हमको 99.9%, 99.9% मेटल हमको प्योर मिलता है यहाँ से। उससे पहले 99.9% प्योर नहीं मिलेगा, यहाँ से पूरा पूरा प्योर मिल जाता है, ठीक है। तो अभी हमारा पूरी तरह बेटा कंप्लीट हो गया Metallurgy का पार्ट। हमने एक्सट्रैक्शन मेटल्स का देख लिया, चाहे वो highly reactive का हो या वो मॉडरेट का हो या लेस रिएक्टिव का हो, पूरे डिटेल में हमने कंप्लीट किया। अब हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कि किस तरह इन मेटल्स में जंग लगता है, जिसको हम लोग बोलते हैं करोजन। तो करोजन को हम लोग देखने वाले हैं और उससे बचने के तरीके देखने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में। Good bye.